दो बार नवरात्रे क्यों आते हैं?
दो बार नहीं आते, चार बार आते हैं। 2024 में माता रानी जी मंगलवार से स्टार्ट हो रहा है, तो इस बार घोड़े पे सवार होकर आ रही है। शशि सूर्य गजारूढ़ा, शनि भौमे तुरंग में, गुरु शुक्रे दोलायाम, बुध नौवे प्रकृतिया।
आज का एपिसोड Navratri special एपिसोड है। आज हम बात करने वाले हैं नवरात्रे के बारे में। मेरे पर्सनली बहुत सारे क्वेश्चंस हैं। पिछले ऑलमोस्ट 10-12 साल से मैं सारे व्रत रखता हूँ और बहुत सारे कंफ्यूजन्स आते हैं कि कोई चीज़ क्यों करी जाती है, नवरात्रे क्यों मनाए जाते हैं, इसके पीछे का रीज़न क्या है। तो आज जो हमारे साथ में गेस्ट है उनसे हम ये सारी चीज़ों को डिटेल में जानेंगे, क्यों नवरात्रे मनाए जाते हैं और किस तरीके से नवरात्रों को और बेहतर बनाया जा सकता है। Welcome.
Om Sai Ram everyone, मैं साधन गुलाटी। सबसे पहले तो अपने सभी गुरुओं का नमन करते हुए, क्योंकि आज हमारा Navratri special है, आज हम अपने सनातन के बारे में बात करेंगे। जैसे हम सबको पता ही है कि सनातन जो है ये सबसे पुराना है विश्व में, जितनी सारी संस्कृतियां आई और गई, लेकिन सनातन जो है ये सबसे पौराणिक भी है और सबसे लॉजिकल भी है।
तो सबसे पहले मैं आपसे जानना चाहूँगा कि जैसे हमारे फाइनेंशियल ईयर की शुरुआत होती है एक अप्रैल से, तो जो नवरात्रे आते हैं क्या वो हमारा एक तरह से हिंदू कैलेंडर का पहला दिन है?
बिल्कुल, चैत्र मास की प्रतिपदा से ये स्टार्ट होता है, ठीक है। आठ तारीख की अमावस्या होता है, मतलब एक दिन पहले अमावस्या पड़ती है। तो चैत्र महीना, इसको भी अब मैं आपको बताऊंगी कि बहुत सारे नक्षत्रास हैं, राइट। तो ये महीनों के नाम कैसे पड़े। चैत्र जो है चित्रा नक्षत्र से निकला। पूर्णिमा जिस नक्षत्र में होता है उसी नक्षत्र का महीना माना जाता है अकॉर्डिंग टू हिंदू पंचांग, तो इसलिए इसको चैत्र का महीना बोला जाता है। तो ऐसे ही जितने भी बारह के बारह महीने हैं सब नक्षत्र से ही निकले हुए हैं।
तो हम मार्च को चैत्र बोलते हैं वैसे हिंदू।
नहीं, जैसे बाईस तारीख की पूर्णिमा है तो उस दिन जो चंद्रमा है वो चैत्र चित्रा नक्षत्र में होंगे। दैट इज वाई इस महीने का नाम चैत्र पड़ा। तो ये लॉजिकल है ना। अब हम जनवरी फरवरी कोई लॉजिक नहीं है, क्यों जनवरी और क्यों फरवरी। सनातन में हर चीज का साइंटिफिक लॉजिक है। तो क्योंकि ये नक्षत्रा से निकले हुए हैं, और नक्षत्रास भी आप लोगों को पता होगा कि ये सब चंद्रमा की वो थी, बीवियां थी, और हर एक नक्षत्र का जब हम जिस नक्षत्र में बॉर्न होते हैं उसके पूरे कैरेक्टरिस्टिक्स होते हैं हमारे में।
तो अभी अगर जैसे आपने बताया कि नव, हमारे जो साल की शुरुआत हो रही है वो पहला नवरात्रा है, तो नवरात्रों को थोड़ा सा एक्सप्लेन करो कि क्यों मनाए जाते हैं, क्योंकि मैं देख रहा हूँ साल में दो बार नवरात्रे आते हैं, दो बार हम व्रत करते हैं। बाय द वे इस चैनल की हमने शुरुआत भी पहले जो इससे लास्ट नवरात्रा था उसके पहले दिन से शुरुआत करी थी।
अच्छा, ओके।
वीडियो थोड़ी लेट आई थी पर हमने शुरुआत तभी से करी थी। तो क्यों साल में दो बार नवरात्रे आते हैं और क्या उसके पीछे का लॉजिक है?
चलिए, पहले तो आपको बधाई, आपकी सिक्स्थ मंथ एनिवर्सरी आने वाली है और कितनी जल्दी से साहिल का चैनल ग्रो कर रहा है, and I bless you more, आपका और ग्रो करे।
<laughs> हम्म।
ओके, तो क्या रीज़न है चैत्र Navratri का, या फिर इसको क्यों नया साल माना जाता है? विक्रम संवत, यानी कि इस दिन विक्रम जो राजा जो विक्रमादित्य है, इनका राज तिलक हुआ था। हमारी जो आर्य समाज है इसकी उद्घाटन हुआ था, और इस दिन जो अंगद जी हैं गुरु नानक देव के, उनकी भी इस दिन जन्मदिन होता है। आप देखो पूरे भारत में अलग अलग राज्यों में अलग अलग नाम से इसको मनाया जाता है। जैसे जो सिंधी होते हैं उनका चेटी चंद होता है, महाराष्ट्र में गुड़ी पाड़वा के नाम से मनाया जाता है, है ना। और वेस्ट बंगाल में आप देखो कितने बड़े बड़े दुर्गा पूजा के पंडाल लगाए जाते हैं, और पूरी नॉर्थ इंडिया में तो माता रानी का आगमन हो रहा है, तो इतनी पॉजिटिविटी होती है ऑल अराउंड। आप होली के बाद देखो हम कितने नेगेटिव हुए होते हैं, बड़े स्लो हो जाते हैं, और नवरात्रे आते ही हमें कितना ज़्यादा एंथुजियाज्म आ जाता है, हम कितने ज़्यादा एक्टिव हो जाते हैं। तो एनर्जीज तो डेफिनेटली हाई है और शुभ दिन माने जाते हैं ये किसी भी काम को करने के। तो इसी वजह से ये जो हमारा जो नया साल है, जो पंचांग से भी हमारा नया साल बनता है, तो पॉजिटिव होती है एनर्जीज जो हाई होती है।
ठीक है। और ये दो बार नवरात्रे क्यों आते हैं?
दो बार नहीं आते, चार बार आते हैं। एक्चुअली दो गुप्त नवरात्रे होते हैं, वो उनके लिए होते हैं जिनको तंत्र साधनाएं करनी है। आपके और मेरे लिए नहीं होते, जो हम लोग हाउस होल्ड्स में है ना, हमारे लिए नहीं होते, वैवाहिक जीवन के लिए नहीं होते। जो लोग तांत्र साधनाएं करते हैं, इट्स नॉट लाइक नेगेटिव, पर जिनको तंत्र साधनाएं करनी होती है उनके लिए दो गुप्त नवरात्रे और आते हैं, यानी कि चाल में चा, साल में चार नवरात्रे होते हैं। लेकिन जो मनाए जाते हैं वो चैत्र navratri और शारदीय navratri. इसमें ये भी डिसाइड करा जाता है कि राजा कौन होगा इस साल का, मंत्री कौन होगा, माता रानी जो है वो कौन से वाहन पे आ रही हैं, उससे डिसाइड होता है कि साल कैसा जाने वाला है। तो ऐसा कहा जाता है, शशि सूर्य गजारूढ़ा, शनि भौमे तुरंग में, गुरु शुक्रे दोलायाम, बुध नौवे प्रकृतिया। यानी कि जब navratri अगर संडे से या मंडे से स्टार्ट हो तो माता रानी जो है ये गज पे सवार होके आती हैं। तो गज जैसे उनका साइज होता है तो प्रॉस्पेरिटी आती है, वेल्थ आती है, इकोनॉमी के लिए बहुत ही अच्छा होता है। जैसे आपने देखा होगा 2022 में ऐसा हुआ था, इकोनॉमी ने कितना राइज किया था ट्रिमेंडसली, तो उस समय माता रानी गज पे सवार होकर आई थी। अगर शनि या मंगल से navratri स्टार्ट हो तो माता रानी जो है ये घोड़े पे सवार होकर आती है, तुरंग में घोड़े पे सवार होकर आती है। तो ये किसी तरह की लड़ाई को सिग्निफाई करता है। बहुत स्पीड से काम होते हैं, बहुत स्पीडी स्पीडी एक्टिविटीज होती है, साल बहुत जल्दी निकल जाता है। तो 2024 में माता रानी जो मंगलवार से स्टार्ट हो रहा है, तो इस बार घोड़े पे सवार होकर आ रही है। तो आप देखेंगे अभी साल स्टार्ट होते ही आपने देखा कि अभी इसराइल में कितनी लड़ाइयाँ चल रही हैं ना, तो थोड़ी सी आशंका है कि कुछ पॉलिटिकल डिस्टर्बेंसेस रहेंगी कंट्री में, या फिर किसी तरह की लड़ाई की स्थितियाँ भी बन सकती हैं। अगर जो साल है वो शुक्रवार से या फिर वीरवार से स्टार्ट हो तो माता रानी जो है ये डोली में सवार होकर आती है, जो सिग्निफाई करता है किसी भी बीमारी को।
डोली मेरे को लगा शादी से करेगा।
नहीं, शादियां तो होती हैं उसमें, उस साल में बहुत मैरिजेस होती हैं, लेकिन कोई प्राकृतिक कोई महामारी आती है, जैसे 2021 में आई थी वो, है ना। तो आप ये देखो कि 2020 में तो कोविड आया था, पर 2021 वाली जो लेयर थी वो बहुत खतरनाक थी, ज़्यादा डेथ उसमें हुई है, 2020 में ज़्यादा नहीं हुई। अगर माता रानी जो है ये या navratri जो है ये बुधवार से अगर स्टार्ट होती है तो वो नाव पे आती है, तो यानी कि उस साल जो है फसल बहुत अच्छी जाती है, लेकिन ये भी किसी प्राकृतिक आपदा को ही सिग्निफाई करती है, यानी कि किसी महामारी को अगेन, जैसे 2020 में माता रानी जो है ये नाव पे आई थी।
और हम ये मार्च वाले की ही बात कर रहे हैं यहाँ पे ना।
जी जी, मार्च वाले, क्योंकि विक्रम संवत हमारा यहीं से स्टार्ट हो रहा है।
तो मतलब मार्च वाले से न्यू ईयर शुरू हो रहा है और दूसरे वाले जो नवरात्रे हैं वहाँ पे खत्म हो रहा है साल।
नहीं, जो मार्च वाला है उससे नया साल स्टार्ट हो रहा है, और वो तो हमारा दिवाली का होता है ना कि श्री राम ने वहाँ पे गए थे, वनवास गए थे और वहाँ से वापस लौटे थे, तो वो तो वो वाला सिग्निफाई किया जाता है। और यहाँ से हमारा विक्रम संवत स्टार्ट हो रहा है।
थोड़ा समझाओ मेरे को दोनों नवरात्रों के बारे में, इसके पीछे की कहानी क्या है?
देखिए, जो ये वाला navratri है, ये जैसे मैंने आपको बोला कि इस दिन बहुत सारे ऐसे इवेंट्स हुए थे हमारे जो बहुत पौराणिक है, और जो शारदीय navratri है वो दीपावली से पहले मनाया जाता है, है ना, कि जो माता रानी है उन्होंने चंड मुंड का संहार किया था, हाँ, हाँ, हाँ। और फिर जो राम जी हैं उन्होंने लंका गए थे, अभी रावण को मार रहे थे, तो वो वाले डेज होते हैं वो। और ये वाली जो navratri होती है इसमें चंड मुंड का संहार हुआ था, तो हम यहाँ पे नौ देवी की पूजा करते हैं।
चंडमुंड का मतलब
हाँ, तो मैं बताती हूँ। देखिए, आप हमको पता होगा कि हर रोज़ एक माता का दिन होता है। जैसे अगर हम पहले दिन बोलें तो जो प्रतिपदा होती है उस पर शैलपुत्री की पूजा करी जाती है। तो जैसे विष्णु जी के नौ अवतार हैं, वैसे ही माता रानी के भी नौ अवतार हैं। तो इन नौ अवतारों को एक फीमेल की या मेल की मैं कहूँ लाइफ से सिग्निफाई करा गया है। जैसे शैलपुत्री, पहला अवतार की अगर हम बात करें तो शैलपुत्री, अब शैलपुत्री नाम है तो ये उनको अपने पिता से नाम मिला, तो मतलब अभी बॉर्न हुआ है बच्चा, तो जब बच्चा बॉर्न हुआ है तो उसकी खुद की कोई आइडेंटिटी नहीं है, तो फादर से उनको ये शैलपुत्री नाम मिला है। तो अगर किसी भी पर्सन को, अब यहाँ पर क्या होता है, जब हम पैदा होते हैं तो सबसे पहली चीज़ हमें क्या देखी जाती है, मतलब पेरेंट्स क्या चाहते होते हैं, बच्चा बोले। तो यहाँ पर ये क्या कौन सा पीरियड है, आपको अपनी कम्युनिकेशन इंप्रूव करनी है, यानी कि अपने थ्रोट चक्रा पे वर्क करना चाहिए। और अगर किसी भी बच्चे को बोलने में प्रॉब्लम आ रही है तो navratri के पहले दिन क्या करना है, जो बच्चा बोल नहीं पा रहा आपको एक अर्दन पॉट लेना है, उसमें मूंग दाल एक दिन पहले भिगो लीजिए, बच्चे का हाथ लगवा के बर्ड्स को खिला दीजिए। ये सिर्फ पहले दिन ही उपाय करना है, क्योंकि पहला दिन जो है ये सिग्निफाई करा गया है चाइल्डहुड को, कि अभी माँ जो है उन्होंने जन्म लिया है। या एक हम एक कॉमन पर्सन की बात करें तो हमारे से अगर हम इसको कनेक्ट करते हैं तो अभी जन्म हुआ है खाली। फिर दूसरे दिन ब्रह्मचारिणी।
तो हम ऐसा भी कह सकते हैं कि पहले नवरात्रि में शुरुआत करना कुछ भी अच्छा है।
यस, क्योंकि बिगनिंग हुई है ना लाइफ की, है ना। दूसरे दिन ब्रह्मचारिणी, अब आप उनको देखो उन्होंने व्हाइट क्लोथ्स पहने हुए हैं, है ना। तो किसको रिप्रेजेंट करता है ये? डिसिप्लिन को, पेशेंस को। आपको अपनी जो हमारे अंदर जो इविल पावर्स होती हैं, हमारा जो काम शक्ति होती है, उसको कंट्रोल करना है। ये कौन सा पीरियड हो गया? टीन एज पीरियड, दस साल से बीस साल के बीच में अब बच्चा ग्रो कर रहा है, तो जल्दी आती है ये सब चीज़ें माइंड में, है ना। तो इसलिए ब्रह्मचारी चारिणी से उसको कनेक्ट करा गया कि अगर आपने अपनी इंद्रियों पे कंट्रोल कर लिया तो फिर तो आपका जो बाकी का स्पैन है वो अच्छा ही जाना है। अब आप देखो इसमें माँ के दो ही हाथ दिखाए गए हैं, वैसे दस हाथ होते हैं, दो ही हाथ दिखाए गए हैं इस रूप को। आप ज़्यादातर सुनोगे कि इसमें व्हाइट क्लोथ्स पहनने चाहिए, दो हाथ। इसका लॉजिक क्या है? इसका लॉजिक ये है कि आपका दस से बीस साल का पीरियड है, तो आपको बहुत ही ज़्यादा अपनी इंद्रियों को कंट्रोल में रखना है। तो अगर किसी भी बच्चे को इश्यू आ रहा है, कंसंट्रेशन नहीं कर पा रहे पढ़ाई में, और आजकल तो आप देख ही रहे हो टीवी से बच्चे कितने ज़्यादा, उनके अंदर ये इविल पावर्स बहुत ज़्यादा बढ़ी हुई हैं। तो अगर किसी को भी इशू आ रहा है कि नहीं कंट्रोल हो रही, तो इस दिन वो एक ग्रीन एवेंचुराइन का क्रिस्टल धारण कर सकते हैं, या फिर अपना कंसंट्रेशन का सिंबल अपने हैंड पे ड्रॉ कर सकते हैं, क्योंकि दूसरे दिन वही टीनेज वाला पीरियड है। तीसरे दिन की अगर हम बात करें तो अब दस आपने पढ़ाई कर ली, now you want opportunities in life, है ना। तो जो तीसरा दिन है वो चंद्र घंटा माँ का है, इसमें दस हाथ दिखाए गए हैं माँ के। तो दस हाथ मतलब आपको हर जगह से अपॉर्चुनिटी चाहिए, स्टेबिलिटी चाहिए लाइफ में। अब ये बीस से तीस साल के बीच का पीरियड है, अब इसी पीरियड में आपको जॉब भी चाहिए और इसी पीरियड में फैमिली भी बनती है, मैरिज हो जाती है। तो अब आप देखो कि साउथ वेस्ट जो होता है हमारे घर का साउथ वेस्ट जोन है, उसको स्टेबिलिटी से कनेक्ट करा गया। अब आप मेरे को अगर ये बोलो कि मैम मेरी जॉब नहीं लग रही, तो मैं आपको क्या बोलूँगी, आप अपने घर का साउथ वेस्ट चेक करिए। कोई बोलता है मुझे रिलेशनशिप इशू है, तो मैं बोलूँगी घर का साउथ वेस्ट चेक करिए, ठीक है। तो अगर आपको भी ये समस्या है कि मुझे जॉब नहीं लग रही है, स्टेबिलिटी नहीं है, तो आप क्या करोगे, आपने अपनी एक फ़ोटोग्राफ लेनी है। फोटोग्राफ के पीछे आप लिखो जो टेस्ला का वर्ड है थ्री सिक्स नाइन, ये ट्राइड एंड टेस्टेड है, ये यूनिवर्स के साथ बहुत जल्दी कनेक्ट होता है। तो आपने अपनी फोटो के पीछे गोल्डन कलर के पेन से लिखना है थ्री सिक्स नाइन, और सेम नंबर आप अपने हैंड पे लिखोगे रेड कलर के पेन से थ्री सिक्स नाइन, अगर आपको स्टेबिलिटी इश्यूज हैं। और गोल्डन कलर के फ्रेम में अगर आप अपने साउथ वेस्ट में लगा देते हो थर्ड डे पे, तो किसी भी तरह का स्टेबिलिटी इशू है, चाहे वो जॉब हो चाहे वो रिलेशनशिप हो, बस वो खत्म होगा ही होगा। क्योंकि डे थ्री, क्योंकि साउथ वेस्ट का एलिमेंट है वो गोल्डन कलर, इसीलिए
गोल्डन कलर क्यों और कोई कलर क्यों नहीं? अच्छा ओके ठीक है। अगर किसी के घर में लड़ाई झगड़ा चल रहा है तो उसको स्टेबिलिटी चाहिए तो भी उसके लिए ये चीज़।
बिल्कुल किसी भी तरह की स्टेबिलिटी, प्रोफेशनल, रिलेशनशिप, क्योंकि वो बीस से तीस साल का पीरियड ही वही है, इसीलिए तो माँ के दस हाथ हैं उसमें। अब आप भी सुनोगे मैं भी सुनूंगी कि इसमें दस हाथ वाला का स्वरूप है माँ का, क्यों है, उसका ये रीजन है। फिर हम आते हैं चौथे स्वरूप पर। चौथा स्वरूप है कुष्मांडा। कुष्मांडा को अगर हम ब्रेक करें तो कु प्लस उष्म प्लस अंडा, यानी कि अब फैमिली ग्रोथ का टाइम आता है। आप देखोगे कि इस स्वरूप में माँ के पास एक घड़ा है हाथ में। अब आपको पता होगा कि पहले के समय में घड़े में बच्चे पैदा करे जाते थे। जो शनि देव हैं वो घड़े में पैदा हुए हैं, इसलिए तो कुंभ राशि उनकी प्रिय है। कुंभ राशि इज अ घड़ा, कुंभ। तो कुंभ रिप्रेजेंट करता है प्रेगनेंसी को, यानी कि बच्चे को, नए जीव को, है ना। अब मैरिज हो गई तो अब जीव तो आएगा एक नया, है ना, तो इसलिए माँ के हाथ में घड़ा है। तो अगर किसी को भी चाइल्ड बर्थ इश्यूज है उनको समस्या आ रही है अपनी फैमिली को ग्रो करने में, तो वो क्या करेंगे, एक अर्दन पॉट लेकर आएंगे, यानी कि घड़ा लेकर आएंगे, उसमें कपल्स की फोटो डाल दीजिए, उसको हनी से भर देना है, शहद से भर देना है, और उसमें डालना है गौरी शंकर रुद्राक्ष, ठीक है। नौवें दिन उसको वहीं पर रखना है मंदिर में, और नौवें दिन आपको उसको धारण कर लेना है। ये फीमेल को।
और मेल को करना है, फीमेल को करना है?
ये इकलौता ऐसा रुद्राक्ष है जिसमें आपको रिलेशनशिप बनाने में मनाही नहीं होती। जैसे रुद्राक्ष पहन के आपको किसी भी तरह का रिलेशनशिप नहीं क्रिएट करना होता, पर गौरी शंकर रुद्राक्ष इकलौता ऐसा रुद्राक्ष है जिसमें ऐसी कोई मनाही नहीं होती। तो ये फीमेल धारण करेंगी और डेफिनेटली नेक्स्ट Navratri से पहले गुड न्यूज़ आती है।
थोड़ा सा मैं समझना चाहूंगा, मटका छोटा रखना है और हनी ऊपर तक भर,
मटका छोटा रखना है, हनी ऊपर तक भरनी है, और जब गुड न्यूज़ आ जाए तो इस हनी को किसी भी पीपल के नीचे डाल के आ जाओ।
ठीक है, मतलब उसको प्रिजर्व ही रखना है पूरे को,
तब तक, हाँ, तब तक उसको वहीं पर रखना है मंदिर में, क्योंकि उसमें फोटो डली हुई है कपल की, तो उससे उनके बीच में मधुरता भी आएगी और क्लोजनेस भी आएगी।
और ऊपर ढकने के लिए
हाँ, उसको लिड से ढक सकते हैं।
मतलब चींटियां लग जाए,
हाँ, मिट्टी की लिड से ही आप उसको ढक के रख दीजिए। अगर आपको ऐसे लगता है चींटियां हैं घर में, तो आप उसको किसी उसमें क्लॉथ में डाल के बंद करके रख दीजिए। पर जब तक कंसीव नहीं हो जाता वो घर के नॉर्थ ईस्ट में ही पड़ा रहेगा। It's the most healing and positive zone of your house. तो नेचुरली हील्स भी होंगे कपल, क्योंकि आप देखो जब चाइल्ड बर्थ नहीं हो रहा तो इरिटेशन हो रही होती है आपस में, कहीं ना कहीं एक दूसरे पे ही तो मन मुटाव निकाल रहे होते हैं। तो पांचवा स्वरूप है स्कंद माता का। अब आप इसमें देखो कि उन्होंने एक बच्चा रखा हुआ है गोद में, दैट इज स्कंद माता कहाँ से मिला? कार्तिकेय जी की माता है, है ना, तो इसी वहां से स्कंद नाम पड़ा। तो ये बहुत ही सौम्य रूप है माँ का, क्योंकि अभी बच्चा पैदा हुआ है, बच्चे का लालन पोषण करना है, लेकिन इस स्टेज में इमोशनल हो जाती हैं फीमेल्स डेफिनेटली। अब जब आप एक माँ बनते हो तो बहुत सारे हार्मोनल इम्बैलेंसेस होते हैं बॉडी में, है ना, तो बहुत इमोशनल स्टेज होती है ये। तो अगर किसी को भी इमोशनल इम्बैलेंसेस रहते हैं, मूड स्विंग्स रहते हैं, तो वो क्या करेंगे, वो पांचवें दिन Navratri के कोई भी वाइट चीज़ डोनेट करेंगे फीमेल्स को। It could be butter milk, it could be कुछ भी मीठा, दूध, दही, छाछ, कुछ भी, ये आपको पांचवें दिन खिलानी अगर आपको भी इमोशनल इम्बैलेंसेस रहते हैं। तो अब अब आते हैं हम छठे रूप पे, दैट इज माँ कात्यायनी। कात्यायनी माँ अगर आप देखोगे तो उनके अठारह भुजाएं हैं, है ना। अब बच्चा बड़ा हो रहा है, मदर को क्या करना पड़ता है?
बहुत सारा काम, मल्टीटास्क।
मल्टीटास्किंग, उसको बच्चे को भी ग्रो अप करना है, उसकी स्टडीज़ देखनी है, आजकल तो फीमेल्स कमा भी रही हैं ना, तो इसलिए अठारह हाथ दिखाए गए हैं माँ के कि भाई मल्टीटास्किंग करनी है। तो अगर किसी भी फीमेल को ग्रो करना है, बट ग्रो करने में इशू आ रहा है, या किसी मेल भी, मतलब ये एक मेल फीमेल यानी कि शिव शक्ति दोनों से ही कनेक्टेड है, है ना। तो अगर ग्रो करना है, ग्रो करने में प्रॉब्लम आ रही है, तो इस दिन जो छठा दिन है, इस दिन आपको एक येलो सिट्रीन का क्रिस्टल आप धारण करिए, बिकॉज ये एक्सपेंशन और ग्रोथ का प्लैनेट है, है ना। मैं क्रिस्टल्स क्यों बता रही हूँ, देखिए क्रिस्टल्स क्या होते हैं, सेमी प्रेशियस जेमस्टोन्स हैं, है ना, इनके कोई साइड इफेक्ट्स नहीं है। जैसे अगर मैं जेमस्टोन्स की बात करूँ, वो कुंडली देख के पहनाया जाता है, पर ये सेमी प्रेशियस जेमस्टोन है, तो येलो सिट्रीन का क्रिस्टल धारण कर सकते हैं अगर किसी को भी ग्रो करने में प्रॉब्लम आ रही है। या फिर एक मनी कॉइन होता है, उस मनी कॉइन में आप अपनी फ़ोटो डालकर घर के नॉर्थ में रख दीजिए, जल्दी ही आपको अपॉर्चुनिटीज़ आनी स्टार्ट हो जाएंगी।
और इसमें दो था, आपने पहले भी क्रिस्टल बोला, अभी बोला, धारण कर लिया मतलब ब्रेसलेट पहन लिया या अंगूठी पहन ली और वो फिर पहने रखना थ्रू आउट।
वो पहने रखना है। आपने देखिए शुभ दिन से स्टार्ट करा है तो वो तो आपको डेफिनेटली पॉजिटिविटी देगा ही देगा। सातवें रूप की बात करते हैं। सातवां रूप माँ का बहुत ही उग्र रूप है, आपने सुना भी होगा काल रात्रि। ये रूप माँ ने क्यों लिया था, रीजन पता है आपको इसका? महिषासुर एक राक्षस था जिसको बहुत ज़्यादा पावर्स मिली हुई थी। उसने ब्रह्मा जी से वरदान लिया था कि मुझे ना ही कोई देवता ना ही कोई नर मार सकता है। तब तो उनको पता ही नहीं था ना कि शक्ति में कितनी ताकत है। तो सभी हाहाकार मचा हुआ था, ना ही देवता कुछ हेल्प कर पा रहे थे, ना ही विष्णु जी, शिव जी, ब्रह्मा सब परेशान थे। तो उन तीनों ने अपनी शक्तियों से काल रात्रि को उत्पन्न करा, है ना। और काल रात्रि जो है उन्होंने फिर महिषासुर का चंड मुंड सबका विनाश करा। तभी सातवें दिन जो है कात्यायनी को प्रोवाइड मिला हुआ है, है ना। तो इस दिन अब अगर हम वापस उस एवोल्यूशन स्टोरी पे आ जाएं तो अब मल्टीटास्किंग कर रही थी फीमेल लास्ट वाले में। अब मल्टीटास्किंग जब एक फीमेल करती है कितने लोगों की नज़र लग जाती है कि हाँ ये तो सारे ही काम कर लेती है, ये तो पैसा भी कमा रही है तो घर भी देख रही है, है ना। तो नज़र लग जाती है, ईविल आई आ जाती है। तो कात्यायनी यानी कि जो एक उग्र रूप है माँ का, जो काल को भी डस सकती है, काल रात्रि मतलब काल को भी डस सकती है। तो अगर आपको भी नेगेटिविटी रहती है, नेगेटिव थॉट्स आते हैं, तो इस दिन आपने क्या करना है, मतलब इस दिन से आपने शुरू करना है और पूर्णिमा तक इस रिचुअल को कंटिन्यू करना है। आपने पांच लौंग लेनी है और एक देसी कपूर का पीस लेना है, अपने सर से पांच बार वारना है और घर के बाहर किसी भी मिट्टी के बर्तन में जला दो। आपको नेगेटिव थॉट्स आने ही बंद हो जाएंगे। और उसके बाद पूर्णिमा के बाद आपने इस रिचुअल को स्टॉप कर देना है। उसके बाद आया आठवां रूप माता का, दैट इज माँ गौरी। ये बहुत ही सौम्य रूप है माता का, क्योंकि इसमें पूरी वो फैमिली के साथ है, फैमिली ग्रो कर चुकी है, बच्चे सेटल्ड हैं, है ना, पूरी फैमिली के साथ है। ये कौन सा दिन आता है? ये अष्टमी का दिन है, माता की अष्टमी का दिन है, जिस दिन कंजक पूजन करा जाता है। तो कंजक पूजन इसीलिए ही करा जाता है ना कि फैमिली में वैभवता है, ग्रो करें, प्रॉस्पर करें सब। तो यहाँ पर भी माँ गौरी जो है ये पूरी फैमिली के साथ है। तो कन्या पूजन में ये विशेष मेरी ओन ऑडियंस के लिए जिनको ये नहीं पता कि कन्या पूजन में क्या-क्या करना चाहिए, तो कन्या पूजन में सबसे पहले तो जब कन्याएं आपके घर आएंगी आपको उनके यहाँ उनके माथे पर तिलक लगाना है।
हाँ,
मैं एक विजय तिलक बताऊंगी, अगर आप वो यूज़ कर सको तो that is well and good, क्योंकि उनको उसको हमको पहले दिन navratri के भी यूज़ करना है।
अपने लगाना है।
हाँ, विजय तिलक के बारे में अभी मैं बताऊंगी। तो विजय तिलक से आपने पहले उनका अभिषेक करना है, उनके पैर ज़रूर धोने हैं और हलवा पूरी छोले जो भी आपकी फैमिली में रिचुअल है आप फॉलो करिए जैसे आपके घर में चलता आ रहा है। लेकिन आपने उनको कोई ना कोई पढ़ाई का सामान ज़रूर डोनेट करना है। आप पेन दीजिए, पेंसिल दीजिए, नोटबुक दीजिए, ज़रूर दीजिए, क्योंकि उससे मर्क्यूरी प्लैनेट बहुत एनहेंस होता है। तो ये ज़रूर आप ऐड ऑन कर लीजिए अगर अभी तक आप ऐसा नहीं करते। और अगर आप फॉरेन में रहते हो, आप नहीं कर सकते कन्या पूजन, तो इस दिन आप क्या करिए, आप किसी छोटी कन्याएं जो होती हैं उनकी किसी की भी ऑनलाइन डोनेशन कर दीजिए।
और कितनी लड़कियां बिठाते हैं, क्योंकि इसमें बहुत कंफ्यूजन है।
मिनिमम सेवन तो होनी ही चाहिए, और मैक्सिमम तो आप जितने दे सको तो आपको तो बरकत मिलेगी इस दिन।
अच्छा, मतलब ऐसा कुछ नहीं है। मेरे को किसी ने थॉट डाला था दिमाग में कि अष्टमी होती है तो सात व्रत रखे हैं तो सात लड़कियां बिठानी है, एक लौंकड़ा बिठाना है और इससे ऊपर रखना ही नहीं है।
नहीं नहीं नहीं, सात मिनिमम होती हैं, मैक्सिमम तो जितना दे दो उल्टा उतना अच्छा है।
मैक्सिमम जितने आ जाए। हाँ।
ये हो गया माता का आठवां स्वरूप। अब ये भी बहुत लोगों को कंफ्यूजन रहती है कि अष्टमी पे पूजे या नवमी पे पूजे, है ना। तो देखिए अष्टमी और नवमी ये दोनों ही बहुत ही सिग्निफिकेंट डेज है navratri के, है ना। तो कोई इशू नहीं है, आप अष्टमी पे भी पूजन कर सकते हैं, नवमी पे भी पूजन कर सकते हैं, क्योंकि दोनों ही रूप जो है वो सिद्धि के रूप है माता रानी के। अब वो इतनी ग्रो कर चुकी है, इतनी मैच्योर्ड एज में है कि किसी भी तरह की कोई भ्रम नहीं डालना, कोई टैबूज नहीं रखने। आप जैसे सेलिब्रेट करते हैं वैसे ही करिए, लेकिन करना ज़रूर है। बाकी आप रिचुअल्स ना कर सके, आप जौ नहीं बीज सकते, आप अखंड ज्योत नहीं जला सकते, दैट्स ओके. पर इन दिनों में जो दान, जो पूजा पाठ करी जाती है, इसका हमको सौ गुना फल मिलता है, है ना। क्योंकि देखो आप कितने पॉजिटिव नोट से navratri स्टार्ट होती है, तो डेफिनेटली हम सब चाहेंगे हमारी लाइफ में पॉजिटिविटी आए। अब आया सिद्धिदात्री, लास्ट नाइन डे सिद्धिदात्री। अब इसमें जो कौन सी इवोल्यूशन ऑफ एज दिखाई गई है, जब आप दादी नानी बन गए हो, है ना, लास्ट एज, जब आपके पास सारी सिद्धियां प्राप्त हैं, कहते हैं ना दादी नानी के टोटके नुस्खे, आपके पास अब सारी सिद्धियां हैं, आप बहुत मैच्योर्ड स्टेज में हो। तो अगर आपको भी लाइफ में बहुत मैच्योरिटी चाहिए, आप चाहते हो कि मेरी लाइफ में बहुत सारी सिद्धियां आएँ या मेरे को मेडिटेशन एज में जाना है, तो इस दिन आप अगर तो आप वैसे तो नौ के नौ दिन कर सको तो बहुत ही अच्छा है, लेकिन इस दिन ज़रूर आपको ओम एम रीम क्लीम चामुंडाई विच्चे, ये नवारण मंत्र होता है माता का। इस दिन आप अगर 108 बार इस मंत्र का जाप कर लेते हो तो आपको लाइफ में काफ़ी सारी चीज़ें, आपकी इंट्यूशन पावर स्ट्रांग हो जाती है और काफ़ी सारी चीज़ें आपकी इंसाइट्स बढ़ती हैं। हमारा अनाहत चक्रा इससे खुलता है,
अनाहत चक्र कौन सा होता है?
थर्ड आई। देख रहे हो आप कितना लॉजिकल है हमारा सनातन। पूरी एक पर्सन की इवोल्यूशन से नौ के नौ प्लान है, मतलब नौ के नौ देवियां कनेक्टेड है। कभी किसी ने सोचा था कि ऐसे हम नौ के नौ दिन क्यों सेलिब्रेट करते हैं? हमने तो बस इतना पढ़ा, इस दिन दस हाथ होते हैं, इस दिन दो हाथ होते हैं, इस दिन ये कलर होता है, पर क्यों होता है वो? जब हम साइंटिफिकली चीज़ों को जानते हैं ना, तो हमें मानने में कोई प्रॉब्लम नहीं होती।
कलर भी बताओ थोड़ा सा।
हाँ, तो जैसे पहले दिन हमने बात करी थी कि बच्चा वाला एज है, है ना, तो ग्रीन कलर पहन सकते हैं क्योंकि वो मर्क्यूरी प्लैनेट को रिप्रेजेंट कर रहा है। दूसरे दिन क्रीम कलर है माता का। तीसरे दिन रेड कलर आप वेयर कर सकते
और यहाँ पे डिस्पाइट कोई सा भी डे है, मैटर नहीं कर रहा है।
हैं। नहीं, यहाँ पे कोई मैटर नहीं कर रहा। तीसरे दिन लाल रंग पहन सकते हो क्योंकि आपको स्टेबिलिटी चाहिए, आपकी मैरिज होनी है, है ना। चौथे दिन आप पहन सकते हो गोल्डन कलर। पांचवें दिन आपको पहनना है ब्लू कलर। छठे दिन आपको पर्पल कलर वेयर करना है। सातवें दिन आपको पीकॉक ग्रीन, आठवें दिन आपको येलो कलर वेयर करना है। और नौवें दिन क्योंकि भोग लग रहा है सारी चीज़ों का, तो इस दिन आप गुलाबी रंग या किसी भी तरह का गाढ़ा रंग वेयर करिए,
ठीक है, ब्लैक पहनना नहीं होता।
ब्लैक पहनना नहीं होता।
अब इसमें आपने दो चीज़ें और बोली थी। पहला क्वेश्चन मेरा है कि जौ, हम जौ बीजते हैं और जौ बीजने में भी मैंने दो तरीके के रिचुअल देखे हैं। हम रेत में बीजते हैं, कई लोग मिट्टी में बीजते हैं। तो जौ का रीज़न क्या है और ये रिचुअल्स अलग अलग क्यों है?
देखिए, जौ जो है ये पहली फसल थी जब खेती अनाज बोया जाता था, तो जौ जो थी ये पहली फसल थी। जब एग्रीकल्चर स्टार्ट हुआ था तो सबसे पहली फसल थी, इसलिए जौ बीजने का जो है ये महत्व है। और चाहे आप मिट्टी में बोइए या रेत में बोइए, लेकिन आपको मिक्स करना चाहिए दोनों चीज़ों को, नहीं तो आपकी खेतरी जो है वो बहुत अच्छे से नहीं उगेगी। तो मिट्टी, क्योंकि अर्थ एलिमेंट है, यहाँ पर आप क्यों जौ बीज रहे हो? ताकि पूरे साल आपके घर में जौ की यानी कि अनाज की कमी ना रहे, है ना। तो रेत आपको कम डालनी है और मिट्टी आपको ज़्यादा डालनी है। और डेफिनेटली एक मिट्टी के बर्तन में हम लोग उसको बीज रहे हैं, तो हर तरह से हम अर्थ एलिमेंट से कनेक्ट हो रहे हैं।
एक ऑर्डर बताओ कैसे खेतरी बीजते हैं?
हाँ, सबसे पहले आपको एक मिट्टी का बर्तन लेना है, आपने उसके अंदर सीमेंट जो है, मतलब जो रेत आप बोल रहे हो वो सबसे नीचे डालेंगे, वो भी बहुत कम, यानी कि वन फोर्थ सीमेंट और थ्री फोर्थ आपको मिट्टी डालनी है। और आजकल तो बहुत मैन्योर्स भी आते हैं मार्केट में, मतलब वन पैकेट आप मैन्योर भी डालिए साथ, मतलब जो मैं पर्सनली यूज़ करती हूँ मैं वही आप सबको बता रही हूँ। और फिर जो जौ है उसको आपको पूरी उसमें मिक्स करना है। कई लोग क्या करते हैं ऊपर ऊपर डालते हैं सिर्फ जौ को, आपको पूरी मिट्टी में मिक्स करके फिर उस मिट्टी को आपको वो जो बर्तन होता है उसके अंदर डालना होता है।
मैन्योर वगैरह डाल सकते हैं।
मैन्योर बिल्कुल डालना चाहिए, ताकि जितनी आपकी जौ अच्छी बीजेगी उससे कहते हैं उतनी ही प्रॉस्पेरिटी आएगी मेरी इस साल। नया साल शुरू हो रहा है ना, तो हर चीज़ हम इसको इसी से स्टार्ट करेंगे, हमारी न्यू बिगनिंग है ये। पर अगर आप जौ नहीं बीज सकते तो then also it's absolutely okay. मैं एक उपाय बता देती हूँ जो आपको जौ से करना चाहिए। या आप एक भोजपत्र पर या फिर एक वाइट कलर के पेपर पर रेड कलर के चंदन से आपको पहले एक स्क्वायर बनाना है। ये एक एट पॉइंटर स्टार बनेगा। और जब भी हम किसी यंत्र के अंदर एक इन्वर्टेड ट्रायंगल बनाते हैं तो ये काली की एनर्जीज को भी इन्वोक करता है साथ में। और बीच में आपको लिखना है क्लीम। ये एक वैदिक मंत्र है, अगर आप पूरा मंत्र जाप नहीं कर सकते तो आप सिर्फ क्लीम मंत्र का जाप भी कर सकते हो। और इस क्लीम में ही आपको डेली आहुति देनी है जौ की। आपको ये वाला यंत्र बनाना है, इस यंत्र पे डेली आप जब भी जो माला है उसका जब आप जाप करोगे तो आपको जौ डाल देनी है, एक एक चम्मच आपको जौ डाल देनी है, क्योंकि कई फैमिली में रिचुअल्स नहीं होते जौ बीजने के, राइट। तो आप इस रिचुअल को करें, लेकिन जौ जो है ये मल्टीप्लिकेशन का effect, it's a whole grain, तो मल्टीप्लिकेशन का इफेक्ट क्रिएट करता
और किसी जोन के अंदर रखना चाहिए इसको या फिर कहीं पे भी रख सकते
है। देखिए, ज़्यादातर लोग जो है ये नॉर्थ ईस्ट में पूजा करते हैं, पर मैं पर्सनली खुद ऑल्टर जो है अपना साउथ में लगाती हूँ। उसका रीज़न मैं आपको बताती हूँ कि मैं अखंड जोत जलाती हूँ। अब आप देखो नॉर्थ ईस्ट जो है ये वाटरी जोन है, अब वहाँ पे ट्वेंटी फोर सेवन आप जोत जला रहे हो। अब आप देखो कितने लोग ऐसा बोलते हैं कि navratri के बाद मेरा ना नुकसान हो गया, मेरा पैसा वापस नहीं आया, है ना। तो आपको क्या करना चाहिए, आप एक अलग से ऑल्टर लगाइए साउथ में और वहाँ पर जौ बीजिए, और आपको अखंड जोत भी वहीं जलानी चाहिए। आप देखो कि काफ़ी लोग ऑल्टर लगाते हैं अलग से, अपने मंदिर में नहीं करते पूजा, उसका यही रीज़न होता है। South, south east, south south east, इन तीन डायरेक्शंस में आप कर सकते हो, बिकॉज ये अग्नि के जोन है। और एक मैं आपको और बता देती हूँ उपाय कि क्या करना है आपको। अब देखिए जोत तो हम सब जलाएंगे, चाहे आप अखंड जोत जलाओ चाहे आप नॉर्मल जोत जलाओ, हर कोई जोत जलाता है, है ना, इन नवरात्रिज में। तो जब आप जोत जलाओगे तो आप जो विक है जोत की, उसके ऊपर आपने सिनेमन पाउडर डालना है। सिनेमन पाउडर डालते हुए आपने अपनी एक विश बोलनी है। अब चलिए मैं आपको एक तीन उपाय बताती हूँ जिससे आप कोई एक विश मैनिफेस्ट कर सकते हो हमारे सनातन नए साल के साथ। आपको क्या करना है, जो आठ तारीख यानी कि आठ अप्रैल अमावस है उस दिन। अब अमावस को क्या बोलते हैं? न्यू मून। न्यू मून मतलब न्यू बिगनिंग। तो आपको क्या करना है, आपको कोई अपनी एक विश येलो कलर के पेपर के ऊपर रेड कलर के पेन से कोई एक विश लिख के नॉर्थ वेस्ट में रख देनी है। आपके पास कोई क्रिस्टल है वो रख दीजिए उसके ऊपर, चांदी का सिक्का है वो रख दीजिए, नहीं तो कुछ भी आप उसके ऊपर कोई मूर्ति रख दीजिए या अपने मंदिर में रख लीजिए। नेक्स्ट डे मॉर्निंग में आपने अपने घर पे एक हिबिस्कस का प्लांट लगवाना है साउथ डायरेक्शन में, वो नेम एंड फेम की डायरेक्शन है। हिबिस्कस का प्लांट लगवाना है, नया प्लांट लगवाना है, चाहे आपके घर में हिबिस्कस हो पहले से, लेकिन आपने एक न्यू लगाना है। और उसमें पहले आपने अपनी वो विश डाल देनी है जो आपने पेपर के ऊपर लिखी थी, वो विश आपने उस प्लांट में डाल देनी है और फिर उस प्लांट को पानी देना है। डेली आपने उस प्लांट को पानी देना है, ये बोलते हुए कि थैंक यू यूनिवर्स, आपने मेरी ये विश पूरी कर दी। And wish should be achievable. जैसे I have started earning two lakh rupees per month, मैंने नया घर ले लिया, मैंने, मैं फ़ौरन चली गई, जो भी आपकी विश है जिसके लिए आप बहुत मेहनत कर रहे हो पर आपको मिल नहीं रहा, क्योंकि कर्म तो डेफिनेटली हम सबको करना ही है। तो जो विश हमने पेपर के ऊपर लिखी थी वही विश हमको सिनेमन पाउडर स्प्रिंकल करते हुए बोलनी है जोत के ऊपर।
जोत के ऊपर।
और डेली उसमें दो स्पून मतलब टू ड्रॉप्स हनी के डालने हैं। टू ड्रॉप्स हनी डालते हुए भी आपने सेम विश बोलनी है जो आपने जोत जलाई है उसके अंदर आपने, अगर आपकी अखंड जोत है तो डेली थोड़ी ना आप सिनेमन पाउडर डाल पाओगे, तो फिर आपको टू स्पून हनी डाल देनी है डेली।
हनी किसके ऊपर डालना है? तो उसकी वजह से कुछ जलता रहेगा हनी भी,
हनी की कोई प्रॉब्लम नहीं होती, घी के साथ कोई रिएक्शन नहीं है उसका, मधुरता लाएगा ना, आपकी विश को मैनिफेस्ट करने में हेल्प करेगा।
ठीक है, मतलब वो भी जल जाता है, हनी भी जल जाता है साथ में।
हाँ, हनी भी जल जाता है, टू ड्रॉप्स ही तो डाल रहे हो आप पूरी घी में, कोई इशू नहीं है उस चीज़ का।
अब अखंड जोत का लॉजिक बताओ।
अखंड जोत इसलिए जलाई जाती है कि हम फायर एलिमेंट इन्वोक कर रहे हैं, क्योंकि पहले जब navratri होती थी ना, पूरे पूरे दिन सिद्धियां करी जाती थी, हवन कुंड रखे जाते थे, है ना, पूजाएं पाठ करे जाते थे पूरा पूरा दिन। आजकल तो दो टाइम भी पूजा करना लोगों को बहुत भारी पड़ जाता है, I know that. तो इसलिए अखंड जोत जलाई जाती है कि फायर एलिमेंट हमेशा इन्वोक रहे घर में। हम ये सिग्निफाई करते हैं कि ये जो अखंड जोत हम जला रहे हैं, हम माता के आगमन में एक दिया जला के रख रहे हैं कि आप हमारे घर आए हो तो हम उसको एज अ ग्रैटिट्यूड जला के रख रहे हैं। पर कोई ज़रूरी नहीं है कि आपको अखंड जोत जलानी है, है ना। मैं तो कहती हूँ कि अखंड जोत अगर आप नहीं भी जलाते तो वो घी जो एक किलो घी उसमें लगेगा आप किसी को दान कर दीजिए। और ज़रूरी नहीं है आपने घी की ही जलानी है, आप तेल की भी जला सकते हो, जितना आपका समर्थ है। It's definitely, it's basically invoking a fire element in the house,
अच्छा, मतलब सरसों के तेल का भी जला सकते हैं।
जितना आपका समर्थ है। मैंने देखा है कि लोगों को खुद को खाने का घी नहीं होता और जोत की घी की जला रहे होते हैं। तो प्लीज़ आप लोग ऐसा मत करिए, इससे कोई प्रसन्न नहीं होने वाला। इससे आप ऑयल की जलाइए, तिल के तेल की जलाइए, बहुत ही ऑस्पिशियस मानी जाती है।
अब खाने की अगर बात करके चले, बहुत सारी चीज़ें नहीं खाते नवरात्रों में।
जी जी।
मेरा व्रत है तो मैं नहीं खाता, चलो समझ लेता हूँ मैं, बट सामने वाला क्यों ना खाए?
देखो, सबसे पहली वही बात आ गई कि ऋतु परिवर्तन हो रहा है। मैं साइंटिफिक रीज़न देती हूँ आपको इसका। ऋतु परिवर्तन हो रहा है, है ना, गर्मियाँ स्टार्ट हो जाती हैं। आप देखो कि दिन जो है ये लंबे होने स्टार्ट हो जाते हैं, ग्रीष्म परिवर्तन हो रहा है, तो आपकी बॉडी को चेंज चाहिए, है ना। और जो लहसुन प्याज भी आपने देखा होगा बहुत सारे घरों में खाना मना होता है। इसका क्या रीज़न है? जब आपको पता होगा समुद्र मंथन हुआ था, सभी जो देवता थे उनको वो विष पान, सॉरी अमृत पान कराया जा रहा था, तो जो स्वर भानु राक्षस है वो छल से जाके बैठ गया था और उसके अमृत पान करने जैसे ही लगा तो विष्णु जी ने देख लिया उसको और अपने सुदर्शन चक्र से उसका गला काट दिया, है ना, ताकि वो जो विष है उसकी बॉडी में ना जा पाए। उसी से तो राहु केतु बने थे, है ना। तो जो वो जब उन्होंने अपना सुदर्शन चक्र चलाया तो कुछ खून की बूंदें गिरी धरती पर, उससे प्याज और लहसुन बना। तो ये तामसिक भोजन में आता है। अब आपने सुना होगा ज़्यादातर कुंडलीज में प्रॉब्लम गिविंग प्लैनेट कौन से हैं? राहु केतु, है ना। तो ये राहु केतु के एलिमेंट्स हैं, तो इसलिए हम कहते हैं कम से कम इन नौ दिन तो इस तामसिक फूड से दूर रहो। हम प्रैक्टिकल remedies कर नहीं पाते, फिर हम सोचते हैं कि कुछ वर्क नहीं कर रहा मेरे लिए, है ना। इसीलिए हम तामसिक भोजन से दूर होने के लिए अपने आप को आ, वैसे भी पृथ्वी के कनेक्ट करने के लिए आयुर्वेदा से कनेक्ट करते हैं हम इन दिनों में। दही खाते हैं हम, लस्सी पीते हैं हम, फ्रूट्स खा रहे हैं, डिटॉक्सीफाई कर रहे हैं अपने आप को। सो, इसीलिए बोला जाता है कि प्याज लहसुन नहीं खाना ताकि हम तामसिक भोजन से दूर हो जाएं। पर इसका लॉजिकल रीज़न ये है, साइंटिफिक रीज़न ये है।
तो अब मैं बैक टू द वीडियो आ रहा हूँ। स्टार्टिंग में आपने बात करी थी हर दिन के बारे में, तो अगर Navratri की शुरुआत हो रही है एक स्पेसिफिक दिन से, तो जैसे इस साल की बात करके चले तो इस साल जो शुरुआत हो रही है उसके हिसाब से ये साल कैसा जाएगा आपके हिसाब से?
हाँ, तो जैसे भी मैंने आपको बताया था कि राजा मंगल हैं। आप देखोगे जैसे केतु का साल था पिछले साल, तो खाटू श्याम जी की बहुत महत्ता बढ़ी थी। अब इस साल आप देखिएगा हनुमान जी की बहुत महत्ता बढ़ेगी और बढ़नी भी चाहिए, क्योंकि जिस साल जो राजा होते हैं साल के, हमको उनकी पूजा करनी चाहिए। जैसे कि मैंने आपको बताया, वैसे तो जो अगर हम कुंडली की बात करें तो धनु लगन की कुंडली बन रही है और गुरु जो है वो मंगल के साथ बैठे हुए हैं। तो मंगल खाली हम एक एग्रेसिव प्लैनेट लेते हैं, हम लड़ाई का प्लैनेट लेते हैं, पर मंगल इज एक्टिविटी ऑल्सो. आप देखो कि जो लोग नाइन नंबर से रूल होते हैं वो कितने एक्टिव होते हैं, एक जगह बैठ ही नहीं सकते वो, है ना। तो बहुत एक्टिविटीज़ बढ़ेंगी, लोग बहुत घूमना फिरना पसंद करेंगे, डिजिटली बहुत ग्रो होगा इंडिया, स्पिरिचुअली बहुत ग्रो होंगे हम सब ना। वैसे भी देखो साल का तो शुरुआत ही स्पिरिचुअल राइज से हुआ है, रामलला जी का जो स्थापना हुई है ना, तो स्पिरिचुअली वैसे भी हम लोग बहुत राइज कर ही रहे हैं, तो स्पिरिचुअली राइज करेंगे। आप देखोगे डॉक्टर्स के बहुत ज़्यादा बढ़ेगा, कोई नई खोज होगी दवाइयों की, जूते चप्पल के काम बढ़ेंगे, जो हमारी सेना है, जो आर्मी है, वहाँ पर नए नॉर्म्स आएंगे। और अगर मैं नेगेटिव की बात करूँ तो डेफिनेटली रिलेशनशिप इश्यूज बढ़ेंगे, एग्रेशन बढ़ेगा लोगों में, है ना, छोटी छोटी बात पे गुस्सा आएगा, फायर इंसिडेंट्स बढ़ेंगे। पॉलिटिक्स के लिए थोड़ा सा ये साल मुझे गड़बड़ होता हुआ दिखता है कि वहाँ पर कुछ किसी भी तरह की लड़ाइयाँ होते हुए मुझे दिखती हैं।
तो ये साल पॉलिटिक्स के लिए बहुत अच्छा नहीं है, बहुत पॉजिटिव नहीं है, but otherwise let's hope for the best.
तो अगर मैं navratri की एवरेज पूजा पूजा की बात करके चलूँ तो पूजा का प्रोसेस क्या होना चाहिए?
देखिए, ये तो आपने बहुत ही अच्छा क्वेश्चन पूछा। कलश स्थापना होती है पहले दिन, और ये मिस्टेक 90% लोग करते हैं। कलश जब हम स्थापना करते हैं, कोई बात नहीं, आप चाहे कलश का जो होता है वो आप सोने का लीजिए, चांदी का, तांबे का, मिट्टी का भी ले सकते हैं, उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। लेकिन लोग क्या करते हैं, हम उसमें नारियल रखते हैं, नारियल रखते हैं तो उल्टा नारियल रख देते हैं। अब आपने देखा होगा नारियल में तीन आंखें होती हैं, है ना, उसको अब हमारी आंखें कभी भी नीचे जाती हैं, नहीं जाती, उल्टा रख देते हैं उसको, आंखें जो है वो पानी के अंदर डूबी हुई हैं, तो जो चोंच होती है वो नीचे जानी चाहिए और आंखों वाली जो मोटी वाली साइड होती है वो ऊपर होनी चाहिए कलश के, ताकि आप एक सही तरह से कलश स्थापना कर पाएँ। और आपने
ये थोड़ा समझाओ, हमारे घर में नहीं होता कलश स्थापना।
अच्छा, आपके घर में नहीं, नहीं, कलश स्थापना ज़रूर होनी चाहिए। कलश क्योंकि शुभता का प्रतीक है। और नारियल जो है, आपने देखा होगा कि लघु नारियल भी कई लोग पूजा में रखते हैं, जो ओरिजिनल नारियल नहीं रख पाते वो लघु नारियल रखते हैं।
लघु नारियल क्या होता है?
लघु नारियल एक छोटा सा नारियल आता है, उसको पूजा में यूज़ करा जाता है, तो वो भी रखते हैं पूजा में। और इससे मुझे याद आया रिचुअल से कि हम एक नेगेटिविटी रिमूवल पोटली भी बना सकते हैं नौ दिनों में, और एक मनी बाउल भी बना सकते हैं। तो ये दोनों ही हम अपने दर्शकों को बता देते हैं, हमारी ऑडियंस को, है ना। मैं चाहूँगी कि सभी का भला हो, क्योंकि ये चीज़ें तो हम अपने कोर्सेज में सिखाते हैं, बट क्योंकि navratri आ रही है, कुछ न्यू बिगनिंग है, तो अपनी अपनी न्यू बिगनिंग्स कर लेते हैं। पहले हम बात कर लेते हैं नेगेटिविटी रिमूवल पोटली की। अब आपने कलश स्थापना करी, आपने अपना मंदिर ऑल्टर लगाया, आपने एक काले रंग का कपड़ा ले लेना है, नहीं तो आप एक बाउल में रख लीजिए और नौवें दिन आप काले रंग के कपड़े में उसको डाल लीजिएगा, क्योंकि काफ़ी लोग वहम भी करेंगे काला कपड़ा क्यों रखे मंदिर में, है ना। तो आपने एक बाउल ले लेना है, बाउल में आपने डालनी है फिटकरी, हिमालयन सॉल्ट, पांच कील, एक लहसुनिया का स्टोन, ठीक है, कैटसाई बोलते हैं उसको, और एक सूखी लाल मिर्च और एक घोड़े की नाल, ये आपने एक बाउल में रख देनी है। नौ दिन आप जो भी पूजा, जो भी जाप करोगे, ये उससे चार्ज होता रहेगा। फिर नौवें दिन आपने अपने घर के एंट्रेंस में उसको लगा देना है। किसी भी तरह की ईविल आई आपके घर में नहीं आएगी। ये आप देखते होंगे कि पंडित वगैरह ये बना के देते हैं, काफ़ी लोग इसको बेचते भी हैं कि नेगेटिव रिमूवल पोटली या मनी पोटली navratri पे हमने बनाई है। तो ये आप खुद भी बना सकते हो अपने लिए, क्योंकि हम अपनी हर समस्या का खुद समाधान है। हम किसी और के पास जाते हैं, आप जो अपने लिए कर सकते हो क्या वो आपके लिए कोई करेगा? तो इसलिए खुद बनाओ अपने लिए। और एक मनी बाउल भी आप अपने लिए बना सकते हो। आपने ये सब जो रखना है ना, ये आपने एक स्टील के बाउल में रखना है, या लोहे का बाउल है तो बहुत ही अच्छा है, लेकिन जो मनी बाउल है, जो मनी बाउल हम बनाने जा रहे हैं, वो आपको शीशे के बाउल में रखना है। शीशे के बाउल में आपने क्या करना है, आपके घर के जितने भी फैमिली मेम्बर्स हैं उन सबकी फ़ोटो ले लीजिए, वो आपने सबसे पहले रखनी है। उसके ऊपर आपने रखना है एक मनी कॉइन। मनी कॉइन एक ग्रीन कलर का क्रिस्टल होता है, ठीक है, जैसे मैं आपको बोल रही थी ग्रीन एवेंचुराइन क्रिस्टल वेयर करें जिनको भी कम्युनिकेशन इशू है, तो ये ग्रीन कलर का कॉइन आता है, इसके ऊपर नंबर्स लिखे होते हैं मनी के और सिंबल बना होता है प्रॉस्पेरिटी का। एक आपको रखना है मनी कॉइन, एक चम्मच पीली सरसों, तीन हल्दी की गांठ और एक देसी कपूर का पीस, ये आपको रखना है। डेली आप जो भी पूजा पाठ कर रहे हो रिचुअल स्टार्ट होने से पहले आपने उसके अंदर एक चुटकी सिनेमन पाउडर डाल देना है मनी ऑयल के अंदर। और हमारी एक वीडियो है यूट्यूब पे जो है मनी वीडियो, तो मनी वीडियो आप अपने फ़ोन में चला लीजिए, आपको चैट नहीं करना और पानी का ग्लास साथ में रखना है। तो आपको बस आइज़ क्लोज करके फर्म करना है कि जो मैं उस वीडियो में बोल रही हूँ वो आपके साथ हो रहा है। उससे क्या होगा कि आपकी सारी चीज़ें चार्ज भी हो जाएंगी और ये आपका मनी बाउल बन जाएगा। नाइन डेज तक जब आप इस रिचुअल को करोगे तो आपकी मनी की वाइब्रेशंस बढ़ेंगी और नाइन डेज के बाद आपने उसको एक जार में डाल के घर के नॉर्थ में रख देना है। ये वर्किंग मेंबर्स के लिए करना है, मतलब जैसे मैंने चार लोग बोले थे, अगर बच्चे वर्किंग नहीं है तो फिर सिर्फ वर्किंग मेंबर्स जो भी कमा रहा है घर में, ताकि उसको अपॉर्चुनिटीज़ आए हर जगह से। तो ये दो चीज़ें भी हम navratri के बिगनिंग में कर सकते हैं। एक आम की तुरंग तुरांग ज़रूर लगानी है
एंट्री गेट पे।
एंट्री गेट पे, उसका भी मैं आपको रीज़न बता देती हूँ। पहले के ज़माने में आपने देखा होगा छोटे घर होते थे और बहुत सारे जने इकट्ठे रहते थे, तो ऑक्सीजन की कमी हो जाती थी, क्योंकि navratri पे क्या होता था कि और भी लोग आते थे बाहर से, एक ही जगह इकट्ठे रहते थे, ऑक्सीजन की कमी हो जाती थी। तो आम के पत्ते अगर जो होते हैं ना वो ऑक्सीजन जनरेट करते हैं खुद से जब वो गीले हो जाते हैं, इसीलिए उनको कलश के साथ रखा जाता है। पहले कलश के अंदर आम के पत्ते रखे जाते हैं और फिर नारियल रखा जाता है। तो आम के पत्ते जैसे जैसे गीले होते रहते हैं ना, वैसे वैसे ऑक्सीजन जनरेट करते हैं। तो इसीलिए आम की या तो आप तुरान लगाइए और उसके ऊपर गंगा जल छिड़कते रहिए, या फिर आपको वो उस कलश में भी आप डाल सकते हो। घर के बाहर स्वास्तिक ज़रूर बता बनाना है और कटा हुआ स्वास्तिक नहीं बनाना। स्वास्तिक बनाने का सही तरीका, स्वास्तिक ज़्यादातर लोग बनाते हैं, पर ये जो दो लाइंस होती हैं दोनों साइड्स पे, ये पूरी हम गणेश जी की फैमिली को इनवाइट कर रहे हैं। जो ये स्वास्तिक है ये गणेशा है, और ये जो लाइंस हम साइड में बनाती हैं रिद्धि सिद्धि और शुभ लाभ है, यानी कि गणेश जी अपनी पूरी फैमिली के साथ हमारे घर में विराजें, इसलिए हम ये बनाते हैं। तो और आपको स्वास्तिक बनाते समय आपने देखा होगा पंडित जी मंत्र बोलते हैं, तो आपको भी ये मंत्र बोलना है। ओम स्वस्ति न इंद्रो वृष्टवेदाः स्वस्ति न पूषा विश्वविनाः स्वस्ति न कृष्णा मरिष्टनेवि स्वस्ति बृहस्पति ददातु। आपको इस मंत्र का जाप करना है स्वास्तिक बनाते समय। घर में कहीं पे Vastu दोष है वहाँ पर भी आप इसको बना सकते हैं। आपके घर में कोई Vastu दोष है, आपको लगता है ये मेरी डायरेक्शन बढ़ी हुई है, ये मेरी डायरेक्शन कटी हुई है, आप वहाँ पे स्वास्तिक बनाइए पहले दिन, बहुत ही शुभ माना गया।
और Navratri जो है इस बार 9 अप्रैल से स्टार्ट हो रही है, सुबह साढ़े आठ बजे से लेके साढ़े बारह तक का मुहूर्त है। तो इस बीच में आपको जो भी रिचुअल्स हैं, अगर आप घट स्थापना करते हो या जोत जलाते हो, साढ़े आठ से साढ़े बारह के बीच में कर सकते हो। और इसमें जो एक अति शुभ मुहूर्त आ रहा है दैट इज़ साढ़े ग्यारह से साढ़े बारह, जो अभिजीत मुहूर्त है, उसमें भी आप स्थापना कर सकते हो।
ठीक है, तो अब स्थापना करने किस चीज़ की है? बाउल उसकी कलश की।
मनी बाउल, अगर आपको मनी बाउल बनाना है या फिर आप आ, कलश स्थापना करते हो या फिर आप जोत जलाते हो, जो भी आपके रिचुअल्स हैं Navratri के, वो आपको इस टाइम पीरियड के बीच में कर लेने हैं। ये सब चीज़ें हमारे पंचांग से निकली हुई हैं। आप देखो, हम दिवाली, होली, इवन पूर्णिमा, अमावस्या, जो दो इवेंट्स आते हैं महीने में, सब हम पंचांग के हिसाब से फॉलो करते हैं, लेकिन नया साल हम वेस्टर्न कल्चर के हिसाब से फॉलो कर रहे हैं। तो ये सब चीज़ें हमारे पंचांगों के हिसाब से हमें फॉलो करने चाहिए, इवेंट्स किस टाइम पे क्या करना है।
थोड़ा कलश के बारे में बताओ, क्योंकि हमारे घर में होता नहीं, कैसे करते हैं?
कलश स्थापना में आपने पहले जो भी आप चाहे कॉपर का लोटा ले सकते हो, सोने का, चांदी का, मिट्टी का, कैसा भी आप लोटा लीजिए, उसमें आपने पानी डालना है। पानी डाल के आपने आम के पत्ते ले लेने हैं, पांच आम के पत्ते ले लेने हैं और उसके बीच में नारियल को सेट कर देना है। जैसे मैंने अभी बताया कि आईज ऊपर रखनी है और उसकी जो पूंछ होती है वो नीचे रखनी है, मतलब दैट सिग्निफाइज पैर। कलर जो नारियल है वो साक्षात महादेव के साथ कनेक्टेड है, वो तीन आंखें जो है वो महादेव की हैं। तो जब हम उसको स्थापित करते हैं घर में, तो मतलब हम पैसे को, मनी को, अपॉर्चुनिटीज़ को इन्वाइट कर रहे हैं, वाटर एलिमेंट इन्वोक करें। वैसे भी आपको घर में कलश हमेशा भर के रखना चाहिए पानी का, सिर्फ Navratri में ही नहीं। मैंने अपने घर में एक मिट्टी के बर्तन में हमेशा नॉर्थ ईस्ट में पानी भर के रखती हूँ। हर वेडनेसडे मैं उसमें पानी डालती हूँ, ये बोलते हुए I attract opportunities from all the direction. तो कलश स्थापना का ये लॉजिक होता है, क्योंकि रोज़ तो हर कोई कर नहीं पाता, तो कम से कम नौ दिन तो कर ही लेना, चाहे रिचुअल समझ के ही कर लो।
तो उस पानी को निकालना नहीं है।
नहीं, वो पानी धीरे धीरे अपने आप ही सूख जाता है ना।
ओके।
और अगर आपका पानी नहीं सूख रहा है नौ दिन तक, जैसे मेरा तो सूखता रहता है तो मैं डालती रहती हूँ उसमें और, है ना, तो नौवें दिन जब आप कन्या पूजन करेंगे तो उसी पानी से आपने कन्याओं के पैर धोने हैं और बाकी का पानी आप तुलसी में डाल दीजिए।
अभी अगर मैं, आपका बैकग्राउंड Numerology है, अगर मैं Numerology को नवरात्रों से जोड़ूं तो कुछ आपको दिखता है, कुछ एडवाइस दे सकते हो आप ऑडियंस को?
बिल्कुल, देखिए जब वैसे भी अमावस्या के बाद जो टाइम स्टार्ट होता है, आपको शायद पता है या नहीं पता, मैं बता देती हूँ, शुक्ल पक्ष स्टार्ट हो जाता है। अब शुक्ल पक्ष किसको कहते हैं? शुक्ल पक्ष मतलब बढ़ते हुए दिन, राइजिंग डेज। आप देखो कि न्यू मून होता है, चंद्रमा नहीं होता, नो नो चंद्रमा, देन चंद्रमा धीरे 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 उनका शेप बढ़ने, साइज बढ़ने लग जाता है। तो चंद्रमा के साइज जैसे जैसे बढ़ रहा है वैसे वैसे मतलब वो राइजिंग डेज है। अगर आप वन नंबर से रूल हो रहे हो, जैसे एक, दस, उन्नीस, अट्ठाईस, अगर आप इस डेट को बॉर्न हो तो आपको गाय को गुड़ की रोटी खिलानी है इन डेज में, इन नौ के नौ दिन में। आप चाहो तो एक सनस्टोन ब्रेसलेट वेयर कर सकते हो, एक बारहमुखी रुद्राक्ष आप धारण कर सकते हो, ठीक है, क्योंकि ये बढ़ते हुए दिन है तो इसमें आपकी विश जो है ये भी बढ़ेगी, पॉजिटिविटी लाइफ में बढ़ेगी। कभी भी कोई भी रिचुअल कृष्ण पक्ष से शुरू नहीं करना चाहिए। जैसे मैं अपने क्लाइंट्स को जब नेम चेंज करके देती हूँ तो मैं उनको दो यंत्र बना के देती हूँ to activate their new name. तो मैं हमेशा यही बोलती हूँ कि हम आपको शुक्ल पक्ष में देंगे, कृष्ण पक्ष में मैं नेम चेंज भी नहीं कराती किसी क्लाइंट का। कई बार वो बोलते हैं मैम पंद्रह दिन हो गए हमारा नाम नहीं मिला, क्योंकि आपको शुक्ल पक्ष में ही चेंज करना है अपना नेम, सो वेट करिए। तो क्योंकि बढ़ते हुए दिन स्टार्ट हो रहे हैं। दो नंबर की बात कर लेते हैं, मून चंद्रमा से सिग्निफाई होता है, तो अगर आप दो, ग्यारह, बीस या उनतीस तारीख को आप बॉर्न है तो आपको एक मून हाउलाइट का ब्रेसलेट, एक चंद्रमणि या फिर दो मुखी रुद्राक्ष आप धारण कर सकते हो इन बढ़ते हुए दिनों में। किसी भी दिन धारण कर सकते हैं। यहाँ पर यह है कि पॉजिटिव डेज है, है ना, तो यहाँ पर आपको ना ही पंचांग देखनी है ना ही कुछ और देखना है, ये बढ़ते हुए दिन है। तीन नंबर की बात कर रहे थे, अगर आप गुरु प्लैनेट से रूल हो रहे हैं तो आपको येलो सिट्रीन या फिर दस मुखी रुद्राक्ष या फिर आप गाय को चने की दाल खिलाइए, क्योंकि जैसे कि मैं बोल रही हूँ इन दिनों में दान किया हुआ का करोड़ों गुना फल मिलता है। और दान करने के लिए सबसे पहले तो ये चीज़ मैं बोलूँगी, मैंने देखा है बहुत लोग सोशल मीडिया पे उसका प्रचार कर रहे होते हैं, वीडियोस डालते हैं, प्लीज़ इसको स्टॉप कर दीजिए, इसको बंद कर दीजिए, क्योंकि वो दान नहीं है, वो सेल्स एंड मार्केटिंग है। आपके राइट हैंड को भी नहीं पता होना चाहिए कि आपने लेफ्ट हैंड से क्या दान करा है। आपको एक प्रकृति का नियम समझाती हूँ, अगर हम किसी को दान कर रहे हैं तो हम अपना कोई पेंडिंग कर्मा है वो चुका रहे हैं उस पर्सन के साथ, हम उसको कुछ नहीं दे रहे, हमारा जो प्रारब्ध था उसकी वजह से हम उसको दे पा रहे हैं। तो हमें थैंक यू बोलना चाहिए यूनिवर्स को कि मैं अपना पेंडिंग कर्मा जो है ये चुका पा रही हूँ, ये ख़त्म कर पा रही हूँ। तो हमें कभी भी घमंड नहीं करना चाहिए तो किसी को कुछ भी देते हुए, और दूसरा हमें प्रचार नहीं करना चाहिए। Do not upload on social medias कि आप क्या दान कर रहे हो। तो राहु की बात कर लेते हैं। राहु महाराज वैसे भी बहुत लोग भयभीत हैं, लेकिन कलयुग का अगर मैं आपको बोलूँ तो यही प्लैनेट है जो बहुत पैसा देता है, है ना, मटेरियलिस्टिक प्लैनेट सबसे ज़्यादा। तो अगर आप राहु प्लैनेट से रूल हो तो इस दिन आप एक टाइगर आई का क्रिस्टल वेयर कर सकते हो, आप एक राहु मणि धारण कर सकते हो, या फिर आप एक आठ मुखी रुद्राक्ष वेयर करिए। इससे आपकी नेगेटिविटी, आपके जितने भी फेयर्स हैं ये सब चाहते हैं। पाँच नंबर से अगर आप रूल हो, यानी कि आप पाँच, तेईस या चौदह तारीख को बॉर्न हो, तो आप इस दिन एक ग्रीन एवेंचुराइन का ब्रेसलेट वेयर कर सकते हो। आप गाय को पालक खिलाइए नौ दिनों में, या फिर आप एक पांच मुखी रुद्राक्ष धारण कर सकते हो। अगर आप छः नंबर से रूल हो, यानी कि आप बॉर्न हुए छः, पंद्रह या चौबीस तारीख को आप बॉर्न हुए, तो आपको इन दिनों में किसी भी फीमेल को आप मीठी लस्सी, दही, चीनी, ये सब चीज़ें दान कर सकते हो, या फिर गाय को अगेन आप पालक खिला सकते हो। अगर आप सात नंबर से रूल हो, यानी कि आप सात को बॉर्न हुए हो, आप सोलह को बॉर्न हुए, या फिर आप पच्चीस तारीख को बॉर्न हुए हो, तो इन दिनों में आपको कुछ भी, जैसे केतु जो रिप्रेजेंट करता है ये सौर आइटम्स है, तो आप नींबू या नींबू की माला आप माँ काली को चढ़ा सकते हो, है ना। इससे क्या होगा कि जैसे सात नंबर जो है ये बहुत ज़्यादा कन्फ्यूजन्स देते हैं, तो ये आपकी कन्फ्यूजन्स, आपके फियर्स सब कम होंगे। आठ नंबर से अगर आप रूल करो, यानी कि आप आठ, सत्रह या छब्बीस तारीख को अगर बॉर्न हुए हो, तो आप इन दिनों में किसी भी अपने फोर्थ क्लास एम्प्लॉय को डेली चाय पत्ती दान कर दीजिए, ब्लैक दाल, मस्टर्ड ऑयल, कुछ भी दान कर सकते हो।
गाय को आप काले तिल की रोटी खिलाइए। शनि इकलौते ऐसे प्लैनेट हैं शनि जो ये प्रॉमिस करते हैं कि तू कर्म कर और फल मैं तुझे इसी जन्म में दूंगा। हम लोग कितना डरते हैं ना, शनि का साल, शनि जो है ये डिलेज देंगे। नो डाउट शनि डिलेज देते हैं क्योंकि वो जज हैं आफ्टर ऑल, वो आपको देखेंगे तो सही ना आप कितना काम कर रहे हो। लेकिन इकलौते ऐसे प्लैनेट हैं वो जो ये प्रॉमिस करते हैं कि आपके करे हुए कर्म का फल आपको इसी जन्म में मिलेगा। बाकियों का हमें नहीं पता कि इस जन्म में मिलेगा कि नेक्स्ट जन्म में मिलेगा, कहीं वो हमारा संचित कर्म तो नहीं है जो हमको हो सकता है इस जन्म में मिले भी ना। तो डरना नहीं है शनि से, पहली बात तो मैं बता दूं, क्योंकि अब जो विक्रम संवत हमारा स्टार्ट हो रहा है, तो जैसे हमने बोला कि राजा मंगल है तो महामंत्री शनि है, तो ये उपाय तो वैसे हर कोई कर सकता है कि अपने आठ के आठ दिन जो है अपने फोर्थ क्लास एम्प्लॉयज़ को आप खुश करिए, जो उनको पसंद है वो आप खिलाइए ना, चाय पत्ती आप ज़रूर दे सकते हैं उनको। नौवे अगर आप नाइन, नाइन नंबर की बात कर लेते हैं, वैसे भी हमारे मंगल देव का साल स्टार्ट हो रहा है, तो अगर आप नाइन नंबर से रूल होते हो, यानी कि नाइन को आप बॉर्न हुए हो या फिर अठारह तारीख को या सत्ताईस तारीख को अगर आप बॉर्न हुए हो तो आप नाइन नंबर से रूल होते हो। तो इन दिनों में आपने बंदरों की अगर आप सेवा कर सको, आप गाय को गुड़ खिला सकते हो ताकि आपका वैसे भी ये प्लैनेट कंट्रोल में रहे। और अगर इन नौ दिनों में हमने हनुमान जी को पान का भोग लगा सकते हैं। पान का भोग क्यों लगवाया जाता है?
पान के पत्ते का या पान प्रॉपर?
पान, पूरा मीठा पान, क्योंकि जो पान के अंदर जितनी भी सुपारी डल रही है, जो चूना, चूना तो खैर नहीं लगाते हम, जो पान देते हैं, जो कत्था लगाया जा रहा है उस पर, ये सब प्लैनेट्स को रिप्रेजेंट कर रहे हैं। तो अगर आप हनुमान जी को पान का भोग लगा देते हो तो भी आपको अपने मंगल प्लैनेट की ब्लेसिंग मिल जाएगी। तो ये उपाय भी हर कोई कर सकता है, बिकॉज जैसे कि मैंने बताया कि मंगल का साल स्टार्ट हो रहा है, राजा मंगल बनने वाले हैं, तो ये उपाय भी हर कोई कर सकता है, पर नौ नंबर वालों को तो ज़रूरी करना है। तो ये नौ दिन अगर आप अपने प्लैनेट्स का उपाय कर लेते हो, आपको पूरा साल कुछ करने की ज़रूरत नहीं है, आपने लगातार नौ दिन कर लिया।
अभी नेम चेंज की बात करी थी, मेरे दिमाग में घूम रहा है, ये नेम का लॉजिक क्या होता है?
देखिए, अगर Numerology की हम बात करें तो जितनी भी हम remedies की अभी हम बात कर रहे थे, ये सब तो हमारी वैदिक remedies हैं, पर Numerology की remedy है क्या? Numerology मीन्स नंबर्स। अब एक डेट ऑफ बर्थ पे आप बॉर्न हो, किसी का कंट्रोल नहीं है उस पर। अगर कोई पर्सन बोले कि यस मैंने अपनी डेट ऑफ बर्थ खुद डिसाइड की थी, इज़ इट लॉजिकल? कोई कर सकता है? नहीं कर सकता। हमारे कार्मिक कर्मास के हिसाब से हमें एक डेट ऑफ बर्थ मिली है, हमारा उस पर कोई कंट्रोल नहीं है। पर एक चीज़ है जिस पे हमारा कंट्रोल है, दैट इज़ आवर नेम. हमारे नाम से ही हमें बुलाया जाएगा। ट्वेंटी फोर सेवन हमें हमारे नेम की वाइब्रेशन मिल रही है। कोई सी हमारा कोई नंबर भी फीड करता है तो हमारी डेट ऑफ बर्थ से तो फीड करेगा नहीं, हमारे नेम से ही फीड करेगा। तो अगर आपका नेम जो है वो पॉजिटिव है तो आपको पॉजिटिव रिजल्ट्स मिलेंगे लाइफ में, और नेगेटिव है तो नेगेटिव रिजल्ट मिलेंगे।
तो करते कैसे हैं?
देखिए, ये एक ट्वेल्व स्टेप फॉर्मूला होता है जिससे हम नेम चेंज करते हैं। सिर्फ एक अच्छे कंपाउंड पे, ज़्यादातर लोग इस चीज़ को फॉलो करते हैं कि सिर्फ एक अच्छे कंपाउंड पे नेम लेकर चले गए, बट व्हाट इफ अगर आपके नेम में कोई बैड साउंड है, जैसे मैं कुछ साउंड्स की बात कर लेती हूँ, एक बहुत ही कॉमन साउंड है जो आपको बहुत सारे नेम से मिल जाएगी, एस एच की साउंड है ना। शाहरुख खान जी नेम में एस एच की साउंड है, और शाहरुख खान जी ने खुद ये बात एक इंटरव्यू में बोली थी कि काश ऐसा कोई दिन जाए जिस दिन मुझे बैक पेन ना हो। शाहरुख खान का नेम जो है ये अच्छे कंपाउंड पे आ रहा है, पर एस एच से स्टार्ट हो रहा है। शाहरुख खान को ये एक remedy दी गई थी, आपको पता होगा कि उनका दूसरा नाम क्या है, किस नेम से फेमस है वो, एस आर के।
ऐसा क्या?
क्यों करा गया उनका ये नेम? ताकि एस एच की साउंड रिमूव करी जाए। और अब एस आर के का टोटल किस पे आएगा? सेवन नंबर पे। कैसे निकालते हैं टोटल? एस की S, S three R two K two plus करो, three plus two plus two seven, तो सेवन पे आया। और शाहरुख खान किस नंबर से रूल हो रहे हैं? He is a two born person, दो नंबर से रूल हो रहे हैं। तो सात पे लाया गया नेम को, साउंड रिमूव कर दी गई।
यहाँ पे वही लॉजिक आ रहा है, टू थ्री फोर सेवन।
नहीं, one two four seven family है, वन और फोर फैमिली है, टू और सेवन फैमिली है। और हम लोग क्या सोचते हैं, एक तीन पाँच छः पे नेम लेके जाना है। तो यहाँ पर शाहरुख खान ने का नेम जो है ये सेवन पे लेके जाया गया। यहाँ पर उनके नेम से भी बैलेंस हुआ है, उनकी डेट ऑफ बर्थ से भी बैलेंस हुआ और साउंड भी रिमूव करी गई। तो ज़्यादातर अब आप देखोगे सोशल मीडियाज में भी S R K, S R K लिखा होता है, शाहरुख खान कम ही लिखा जाता है। तो ऐसे करके हम अपने नेम को वाइब्रेशन देते हैं। डॉक्यूमेंट्स में शाहरुख खान ने कहीं चेंज नहीं करा होगा, लेकिन वाइब्रेशन उनको पॉजिटिव मिल रही है तो उससे उनको पॉजिटिव रिजल्ट्स भी फील हुए होंगे। आप देखो लास्ट ईयर उन्होंने कम बैक करा है, और जो उनके जितने भी शॉर्ट्स थे, जितने भी स्टंट्स थे, शाहरुख खान ने खुद बताया कि उन्होंने ज़्यादातर खुद करे हैं। तो हेल्थ इंप्रूव हुई होगी तभी तो करे होंगे, नहीं तो पहले वो, अ, अपनी, अ, बैक पेन की वजह से काफ़ी सारे शॉर्ट्स जो हैं वो उनसे अपने जैसे भी उनके होते हैं मैनेज कराते थे, पर इस बार उनने सारे शॉर्ट्स खुद करे हैं, डंकी जो मूवी थी उनकी।
अब जैसे मेरी बात करके चलते हैं, मेरा Sahil Khanna नाम है, कंपाउंड फाइव पे आता है और मेरा जो है वो भी फाइव है।
अच्छा, आपका बी एन फाइव है, ओके। तो बी एन डी एन से जब भी हमारा जो नेम है वो, अ, सेम सिमिलर हो जाए तो it's a kind of rajyoga. आपके जैसे दो नंबर्स होते हैं हमारी डेट ऑफ बर्थ में जो बहुत ज़्यादा इन्फ्लुएंस करते हैं हमें। अब जैसे मैं कुंडली की बात करूँ, कुंडली में क्या आपको पता है कौन से ऐसे दो प्लैनेट्स होते हैं जिसका स्टोन हमेशा रेकमेंड करा जाता है? आपके लग्नेश का और दशम भाव के स्वामी का स्टोन ज़्यादातर एस्ट्रोलॉजर्स पहनाते हैं। तो सिमिलरली आपका जो बेसिक और डेस्टिनी नंबर है, यानी कि मूलांक और भाग्यांक है, ये दो बहुत ही पावरफुल नंबर्स हैं हमारी डेट ऑफ बर्थ के, है ना। अगर इस पे हमारा नेम आ जाए तो it's a kind of rajyoga. काफ़ी लोग क्या करते हैं, मिसिंग नंबर पे नेम लेके जाते हैं, भाई एक नहीं है, तीन नहीं है, पाँच नहीं है, छः नहीं है, इस पे अपना नेम लेके चले जाओ। लेकिन एक्चुअली आपको अपना नेम अपने उन नंबर्स पे लेके जाना चाहिए जिनको आपको और पावर देनी है। भाई वो नंबर मेरे पास प्रेजेंट है, ठीक है, वो मेरे डीएनए में है। जो हमारा बेसिक नंबर होता है वो हमारे डीएनए में होता है, और जो हमारा डेस्टिनी नंबर होता है ना, the way we represent our self, मतलब भाग्यांक है, मुझे क्या बनना है वो मेरा डेस्टिनी नंबर है, मैं क्या हूँ अंदर से वो मेरा बेसिक नंबर है, मूलांक है मेरा, है ना? तो आपके मूलांक के साथ वो जेल कर रहा है, तो ये आपको बहुत पॉजिटिविटी देगा। लेकिन इसका आपको नेगेटिव रिजल्ट क्या आ सकता है, क्योंकि ऑलरेडी वो नंबर आपके पास प्रेजेंट है, तो अति भी हर चीज़ की अच्छी नहीं है। आपको नर्व्स रिलेटेड इश्यूज रहते होंगे,
हम्म, बैक पे दर्द रहता है।
रहता है ना, आपको नर्व्स रिलेटेड इश्यूज रहते होंगे, आपको स्किन इश्यूज भी रह सकते हैं, और आपको ये भी रहेगा बार बार माइंड में कि आ, ये भी कर लूँ, ये मतलब मल्टीटास्किंग कुछ ज़्यादा ही करने की कोशिश करोगे और उसकी वजह से एट टाइम्स आप रॉन्ग डिसीजंस भी ले लेते हो। तो ये चीज़ों से आपको बचना है। तो अगर आप अपना नेम चेंज, फॉर एग्जांपल आप मेरे पास आए हो, मैम मैं तो अपना नेम चेंज नहीं करना चाहता तो मैं क्या करूँ, तो फिर मैं आपको remedy से आपका नेम बैलेंस करूँगी।
वैसे Sahil Khanna talk show, the Sahil Khanna talk show, ये भी पाँच पे आता है। हमने ऐसे ही बनाया है और जब बाद में जब जब ये जब फॉलो करी तब पता लगा कि मेरा सब फाइव पे है।
आपने Numerology
और ये तो जबरदस्त तुक्का है।
फाइव नंबर
और मेरी जो कंपनी है वो एट पे है।
आपकी कुंडली में जो बुध है वो आपके दशम भाव में बैठा है।
देखा नहीं, मतलब याद नहीं।
अच्छा, क्योंकि अगर आपको ये सब चीज़ें राइज दे रही हैं तो कहीं ना कहीं आपके दशमेश के साथ ज़रूर कनेक्शन होगा। हम कंपनी नेम में ऐसे ही क्रिएट करते हैं। जब भी कोई एक सोलो पर्सन अगर मेरे पास आता है कि मैम मेरी कंपनी का नेम डिज़ाइन कर दो, तो वहाँ पर मैं टेंथ लॉर्ड के साथ ज़रूर उसकी कंपनी में कोई ना कोई कनेक्शन बनाऊंगी। अगर मैं डायरेक्ट नहीं बना पाई तो मैं इनडायरेक्ट बना दूंगी। अब जैसे आप फेसबुक देखो, फेसबुक कितने पे आता है टोटल? एट पे आता है, है ना? तो एट नंबर को तो पॉजिटिव नहीं माना गया, लेकिन जो शनि प्लैनेट है उससे रूल कर रहे हैं इसके ओनर, इसीलिए इलॉन मस्क का आप देखिए ट्वेंटी एट बॉर्न वन नंबर, नाम आठ पे आ रहा है। तो क्या होता है यहाँ पर सिर्फ टोटल ही इंपॉर्टेंट नहीं है, हिडन वाइब्रेशंस क्रिएट भी करी जाती है नेम में, जो आपको प्रॉस्परस बनाती है, जिसको मैं कहती हूँ कि राजयोग क्रिएट करा जाता है नेम में, है ना? तो राजयोग क्या करता है, it's only good for name fame and money. अब आ, कोई भी पर्सन आपके पास नाइन्टी परसेंट लोग किस लिए आएंगे? पैसे के लिए। ज़्यादातर लोग ये कोई इसलिए नहीं आता कि मुझे रिलेशनशिप इशू है तो मेरा नेम चेंज कर दो, पैसे के लिए आ रहे हैं। तो राजयोग क्रिएट करना तो बहुत ही ज़रूरी है।
तो आठ नंबर भी अच्छा होता है पाँच नंबर के साथ।
बिल्कुल, देखिए वन टू फोर सेवन ये फैमिली है, थ्री सिक्स नाइन ये फैमिली है, एट और फाइव ये फैमिली है। जैसे मोदी जी हमारे एट नंबर से रूल होते हैं, बेसिक नंबर उनका एट है, नेम उनका फाइव पे जा रहा है। और मोदी जी के नेम में बाय डिफ़ॉल्ट राजयोग क्रिएटेड है। मतलब सिर्फ और सिर्फ ये कंपाउंड थ्योरी नहीं फॉलो करी जाती, यहाँ पर एक हिडन वाइब्रेशंस भी देखी जाती है नेम में क्या आ रही हैं, है ना। और प्रियंका चोपड़ा की मैं बात करूं, उनके नेम में भी बाय डिफ़ॉल्ट राजयोग क्रिएटेड है। हेमा मालिनी जी के नेम में बाय डिफ़ॉल्ट राजयोग क्रिएटेड है।
तो हमने देखा जो हमारी कंपनी है लपास, मैंने अभी रिसेंटली बेची है, तो उसका नाम लपास था। तो जब मैंने पिछले साल शुरुआत करी थी इसकी तो पता लगा आठ नंबर अच्छा नहीं है। मैंने Numerology, नेम Numerology चेक किया, उससे पता लगा मुझे कि आठ नंबर पे आ रहा है। मैं भाई तो गलत हो गया यार। फिर अब मुझे पता लग रहा है कि पाँच और आठ तो सही है। और मैं यही सोचता था कि मैंने कहा यार मुझे तो कोई नुकसान नहीं हुआ, मेरे दिमाग में यही चलता, मैंने कहा मेरे तो अच्छे पैसों में बेच दी कंपनी।
तो मैंने अभी तो आपको बोला था मल्टीटास्किंग के चक्कर में आप एट टाइम्स रॉन्ग डिसीजन ले लेते होगे।
मैं ये सोचता था, मैंने कहा अगर आठ बेकार है मेरे लिए तो कंपनी तो बिकनी नहीं चाहिए थी, कंपनी तो लॉस मेकिंग होनी चाहिए थी।
राइट। फाइव और एट फैमिली है, आपको बाय डिफॉल्ट इसलिए ऐसा ही नेम मिला है। फाइव और एट आर फैमिली।
और सब कुछ अगर देखा जाए ये क्यों हुआ मेरे साथ, मेरे को तो कुछ आता ही नहीं था। मेरी कंपनी का नाम ये मैंने 2011-12 में डोमेन लिया था और ऐसे ही लिया था, ले लिया और वो आठ पे आ गया। अभी अभी हम बात कर रहे हैं तो मुझे पता लगा।
देखो कंपाउंड का बड़ा रोल होता है। आप ट्वेंटी थ्री के फाइव हो, जो जैसे फाइव नंबर आ कैसे रहा है, जैसे फॉर एग्जांपल एक फोर्टीन से भी फाइव आता है, ठीक है, फोर्टीन के फाइव वाले जो है ना ये बहुत बड़े रिस्क टेकर्स हैं, सेकंड थॉट नहीं देंगे, है ना। बहुत पैसा देता है चौदह नंबर, लेकिन हाई रिस्क टेकिंग पावर दे देता है, है ना। लेकिन जो ट्वेंटी थ्री नंबर है ये बहुत ही ज़्यादा मैं कहूँगी कि एक क्विक सिल्वर नंबर है, है ना। इनकी इंट्यूशन पावर बड़ी स्ट्रांग होती है, इनको शास्त्र पढ़ने के बड़े शौक होते हैं। मे बी आप, आपकी जो फ्रेंड होगा ना, आपकी बुक्स फ्रेंड्स होंगी, आपको बहुत शौक होगा बुक रीडिंग का। कुछ चीज़ें इन्होंने पढ़ी नहीं होती, इनको अपनी इंट्यूशन से आती है। इतना तो पढ़ते नहीं है जितना ये बता देते हैं, है ना। जैसे अभी थोड़ी देर पहले आप मुझे बोल रहे थे कि मैम मैं तो किसी के बारे में कुछ बोलता हूँ सच हो जाता है, ये आपकी इंट्यूशन पावर है, ट्वेंटी थ्री से मिली है आपको, तो ये आपकी इंट्यूशन ही होगी कि मैं इस पे नेम रख दूँ, या किसी से पूछ के शायद आपने नहीं रखा होगा, पता ही नहीं था।
किसी पता ही नहीं था मेरे को तो।
अब सा-, the Sahil Khanna talk show है, तो ये भी आपने किसी से पूछा नहीं। और जैसे अब आप अपने आप नाम क्या आ गया अपने?
तो Kapil Sharma talk show, Kapil Sharma show और वो अ, कौन सा कर, कॉफी विद करण, उनको जोड़ के मैंने हाइब्रिड बनाने की कोशिश करी थी।
अच्छा, ओके ओके
अपना नाम रखना था तो बना दिया।
ओके, चलिए दैट्स ग्रेट. लेकिन द जब भी हम किसी कंपनी के नाम के आगे लगाते हैं, जैसे आपने देखा होगा इंडिया के आगे द नहीं लगता, लेकिन United the United States of America, तो अगर आपके जो ऑडियंस, मतलब जो आप बुलाते हो, स्पीकर्स बुलाते हो, गेस्ट बुलाते हो अपने, they should be premium in their fields, toppers in field. तो वहाँ अगर आपने कभी नोटिस भी किया होगा कि अगर जो प्रीमियम गेस्ट आते हैं आपके, तो आपको अच्छा वहाँ से विजिबिलिटी मिलती होगी, मतलब आपके बिजनेस के लिए अच्छा जाता होगा वो। तो द जब भी किसी नेम के आगे लगता है तो वो प्रीमियम होना चाहिए अपनी कंपनी का, अपनी फील्ड का।
The great Indian laughter show से द उठा लिया था।
अब द कपिल शर्मा शो में आप देखो कितने बड़े बड़े सेलिब्रिटीज लाइन लगा के खड़े होते हैं कपिल शर्मा के शो, और कितने कम टाइम में उसको कितना नेम फेम मिला है, है ना। तो द तभी हम लगवाते हैं किसी कंपनी के आगे जब ऐसी साउंड्स होती हैं, जब ऐसा बिजनेस होता है, इस टाइप का बिजनेस होता है। फॉर एग्जांपल कोई नई नई शॉप खुली है, मैं कभी भी उसके नेम के आगे द नहीं लगवाऊंगी, है ना, क्योंकि वो अभी उसको बिगनिंग में कंपटीशन से कैप्चर करना है क्लाइंट को, तो यहाँ पर द उसको हेल्प नहीं करेगा, अपने प्राइजेस हाई रखने पड़ते हैं इनको। कंपनी नेम में एक चीज़ और भी आती है, अब जैसे कंपनी नेम की बात ही चल रही है, ज़्यादातर लोग अगर एक नई कंपनी खोलते हैं तो किसको फॉलो करते हैं?
किसको? गूगल पे सर्च मारा।
Vastu, Vastu फॉलो करते हैं ना, कि कंपनी का Vastu करवा लेते हैं, है ना, कि साउथ ईस्ट में ही होना चाहिए, साउथ वेस्ट में होना चाहिए, इसको प्रायोरिटी देते हैं कि भैया कंपनी का Vastu करा लो, मेरे को सोफ़ा इस कलर का यहाँ रखना है या मुझे क्या कहाँ रखना चाहिए।
हाँ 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 बिल्कुल।
I don't, I am not saying that is important. There are seven wings of a business.
सात पंख होते हैं जो एक बिजनेस को उड़ान देते हैं, जिसमें से Vastu जो है ये सेवेंथ विंग है और हम सिर्फ उसी को इम्पोर्टेंस देते हैं। सबसे पहली wing, the date of commencement of business, किस दिन आप बिजनेस खोल रहे हो, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। दूसरी इंपॉर्टेंट विंग आपकी कंपनी का नेम। तीसरी इंपॉर्टेंट विंग आपकी कंपनी का logo. It is a replica of your business. आज हम किसी भी ब्रांड का लोगो देखते हैं, हमारे माइंड में वो ब्रांड आता है। पेप्सी का लोगो देखते ही आपको पेप्सी नहीं भी लिखी होगी ना, आप कहोगे पेप्सी। मैकडोनल्ड का एम देखते ही हम मैकडोनल्ड है, चाहे ना लिखा हो वहाँ पे, तो it's replica of your business. उसके बाद आपका कंपनी का कार्ड है ना, उसके बाद आपकी कंपनी का बैंक अकाउंट, क्योंकि पैसा आना है तो बैंक अकाउंट विजिबल होता है। आपकी कंपनी का मोबाइल नंबर, और उसके बाद आता है Vastu. आपकी कंपनी में जब कोई आएगा तभी तो Vastu उस पर वर्क करेगा। तो ऑनलाइन, आजकल तो ऑनलाइन बहुत होता है, तो ये सब चीज़ें पहले बैलेंस आउट होनी चाहिए और फिर आपकी कंपनी का Vastu आता है। और हम किस पॉइंट को इंपॉर्टेंस दे रहे हैं? हम सेवेंथ पॉइंट को इंपॉर्टेंस दे रहे हैं। सिमिलरली एक पर्सन का नेम होता है। अब आप देखो कि पर्सन के नेम में हम एक अच्छे कंपाउंड पे ले जाते हैं। आजकल तो लेमैन की तरह लोग नेम चेंज कर रहे हैं। मेरे को तो 46 पे लेके जाना है अपना नेम, मुझे तो 41 पे लेके जाना है अपना नेम, लेकिन it's not a bad thing है ना। लेकिन ये फिफ्थ स्टेप होता है नेम चेंज थ्योरी में। जैसे मैं आपको बोल रही हूँ कि हम ट्वेल्व स्टेप्स फॉलो करते हैं, इट्स नंबर फाइव स्टेप। सबसे पहला स्टेप, नेम में राजयोग क्रिएट होना चाहिए। दूसरा स्टेप, नेम में बैड साउंड्स नहीं आने चाहिए। जैसे अभी आप देखोगे कि हाल ही की मुंबई कैप्टन की टीम में जो आ, मन हरमिंदर जी हैं, है ना, उनके नाम में हर लगाया गया, मनिंदर कौर था उनका नाम, तो मैन साउंड थी नेम में। अब आप देखो सेलिब्रिटीज़ बहुत ज़्यादा नेम में चेंज करने में बिलीव नहीं करते, उन्होंने अपने नाम के आगे एच ए आर लगा लिया, तो मैन की साउंड पीछे हो गई। किसी की भी नेम में आप देख लो मैन की साउंड होगी। मैन मीन्स आपको मेल की तरह बिहेव करना पड़ेगा, तो एक्स्ट्रा स्ट्रगल देती है लाइफ में। और नेम चेंज करते ही she became captain of Mumbai cricket team. और ऐसा नहीं है सिर्फ नेम वर्क करता है, उनका अच्छा ईयर चल रहा था, वो आठ नंबर से रूल होती है, उनका पैंतीसवां साल था, थर्टी फिफ्थ ईयर था उनका। तो जो आपके बेसिक डेस्टिनी नंबर की रनिंग एज होती है ना, वो भी बहुत इंपॉर्टेंट होती है। आप अब जैसे आप देख लो आपका तेईसवां साल कैसा गया था या बत्तीसवां साल कैसा गया था,
चल रहा है।
आप थर्टी सेकेंड ईयर में हो, बहुत आपका प्रॉस्परस जाएगा साल। आपका कब आता है बर्थडे?
मई, ट्वेंटी थर्ड मई।
तो मई तक आप कुछ ना कुछ न्यू प्रोजेक्ट लॉन्च करोगे, न्यू बिगनिंग
हमने बहुत कुछ कर दिया नया।
कर दिया इस एक साल में। इसी में आप राइज करो, जैसे आप बता ही रहे हो अभी छः महीना हुआ है कंपनी खोले हुए, है ना, और छः महीने में आपने कितना अच्छा खासा करा है आपने। तो <clears throat> जो आपकी बेसिक डेस्टिनी की जो रनिंग एजेस होती हैं वो भी बहुत इंपॉर्टेंट है। तो जैसे कि मैं बता रही थी साउंड्स, सेकेंड स्टेप होता है हमारा साउंड। थर्ड स्टेप होती है हमारी नेम की ग्रिडिंग।
कौन सा अल्फ़ाबेट कौन सी प्लेस पे आ रहा है। जैसे आप देख लो कि अगर आपका थर्ड अल्फ़ाबेट नेम में, अगर आपका जो थर्ड अल्फ़ाबेट है वो अगर टी पे आ जाए या फिर थर्ड अल्फ़ाबेट जो है आपका डी एम टी आ जाए, तो आपको फैमिली सपोर्ट नहीं मिलेगा। ऐसे लोगों की मैरिज भी लेट होती है, ठीक है, और घर बनाने में प्रॉब्लम आती है ऐसे लोगों को।
एच वालों को क्या होता है? मैं अपना पूछ रहा हूँ।
एच वालों को भी लेट मैरिज होती है। आपकी मैरिज कौन सी एज में हुई है?
ट्वेंटी सेवन।
हाँ, तो लेट मैरिज ही है, तो उनको भी लेट मैरिज सिग्निफाई करता है एच, है ना, बट स्टिल वो चल जाता है। पर ये अल्फ़ाबेट्स अगर आपके थर्ड प्लेस पे है नेम के, तो ऐसे करके हम प्लेसमेंट ग्रेडिंग देते हैं नेम को, ठीक है। तो ये हो गया थर्ड स्टेप। फोर्थ स्टेप देखा जाएगा आपका फर्स्ट अल्फ़ाबेट। आप देख लो कि फर्स्ट अल्फ़ाबेट के कैरेक्टरिस्टिक्स हमारे अंदर कूट कूट के भरे होते हैं। जैसे मेरा जो पुराना नेम था, I have done my complete name change, तो जो पुराना नेम था वो बी से स्टार्ट होता था, बी। तो नो डाउट मेरी डेट ऑफ बर्थ के साथ जेल कर रहा था, मेरा बेसिक नंबर सेवन है, तो जैसे मैंने आपको बताया टू और सेवन फैमिली है। पर अगर मैं होती मेकअप आर्टिस्ट, अगर मैं होती क्रिएटिविटी की फील्ड में, तो ये नेम मैं कभी चेंज ना करती। बट क्योंकि मेरे को आना था ऑकल्ट साइंस में, तो इसीलिए मैंने अपना कंप्लीट नेम चेंज करा। फर्स्ट अल्फ़ाबेट बहुत ही इंपॉर्टेंट है, जिसको हम इग्नोर ही कर देते हैं। ज़्यादातर फर्स्ट अल्फ़ाबेट कैसे डिसाइड करा जाता है? जैसे आपके फैमिली है, बच्चा है आपका, तो कैसे रखा उसका नाम?
हाँ हाँ, वही जो पंडित जी।
पंडित जी से पूछा क्या फर्स्ट अल्फ़ाबेट होना चाहिए और रख दिया। और पंडित जी भी चंद्रमा देखेंगे कौन सी राशि में है, तो ये लो जी इस अल्फ़ाबेट से नेम रख दो। और हम ज़्यादातर क्या करते हैं, भगवान के नाम पे नेम रख दिया, है ना। आपने भी ऐसा ही कुछ करा होगा, मैंने भी यही करा था। मैंने भी अपने बेटे का नाम रखा था तनुष, शिव जी का नाम है। क्या हमने कभी ये सोचा है कि भगवान जो है उन्होंने कितनी हार्डशिप झेली है? क्या हम रेडी हैं अपने बच्चों को वो हार्डशिप देने के लिए? हम तो देख भी नहीं सकते हैं उनको ऐसा होते हुए। तो इसीलिए आपको ये चीज़ नहीं देखनी कि भगवान के नाम पे रखा जाए, बैड साउंड्स नहीं होनी चाहिए। मैंने अपने बेटे का कंप्लीट नेम चेंज करा है बिकॉज टैन के साउंड से स्टार्ट हो रहा था। टैन का मतलब क्या होता है? टैनिंग, और नौ नंबर से रूल होता है वो, ऑलरेडी उसको फायर से दूर रहना है। तो ये साउंड जैसे ही आपकी देखो डेट ऑफ बर्थ में जैसे भी इश्यूज होंगे ना, वो आपके नेम में झलक के आते हैं। ऐसा नहीं है डेट ऑफ बर्थ बड़ी अच्छी थी और नेम खराब हो गया, वो चीज़ें तो वहीं से, लाइनेज तो वहीं से आ रही है। तो वहाँ पर उसको दो बार व्हेन ही वाज स्मॉल, तो उसके साथ दो फायर इंसिडेंट्स हुए थे। तो जब मैंने सीखा इस चीज़ को, तब मैंने समझा कि ये नेम की वजह से भी हुआ। डेट ऑफ बर्थ भी नो डाउट रिस्पॉन्सिबल थी, लेकिन नेम की वजह से भी हुआ। जैसे जब मैंने उसकी कुंडली बनवाई थी तो पंडित जी ने मुझे कहा था कि आग से दूर रखना इसको, तब मुझे नहीं पता था क्यों बोल रहे हैं, है ना। तो ये सब चीज़ें बहुत मैटर करती हैं। तो first alphabet is very important. मैंने उसका कंप्लीट नेम चेंज करा।
मेरा असली में जो निकला है वो प्रिंस था।
फिर जब स्कूल में गए तो ऐसे ही साहिल लिख दिया और <laughs> साहिल नाम बन गया।
ओके।
अब पहले मेरे को घर में भी प्रिंस बोला करते थे, बट अब मेरे को ज़्यादातर लोग अपने आप साहिल बोलते हैं।
अच्छा हुआ आपने साहिल रख लिया।
मतलब कुछ भी चीज़ अपने आप डेस्टिन हुआ है सब कुछ, मेरे तो को तो किया ही नहीं।
तो आपके आपका जुपिटर का बहुत स्ट्रॉन्ग रोल होगा आपकी लाइफ में, है ना? इस वजह से आपका डेस्टिनी या क्या आया, तीन नंबर आता है आपकी डीओबी में? हाँ, ट्वेंटी थ्री है तो तीन नंबर तो आ ही रहा है, है ना? और डेस्टिनी
और टोटल भी तीन आता है।
तो देखो ये मैं क्या बोल रही हूँ, डेट ऑफ बर्थ से कहीं ना कहीं निकल के आती हैं चीज़ें, इसीलिए आपको बाय डिफ़ॉल्ट वैसा नेम मिला।
अब लेते हैं ऑडियंस का क्वेश्चन।
मैम मेरा नाम विनय गोयल है। मेरी डेट ऑफ बर्थ है twenty three March nineteen ninety nine. तो मेरे को क्या बिजनेस करना चाहिए?
डिजिटल मार्केटिंग आपको बहुत सूट करेगी और आप जितना काम करते हो उतना आपको गेन मिलेगा नहीं, क्योंकि आपके जो डेट ऑफ बर्थ की अगर मैं बात करूँ तो थ्री और नाइन का एस्पेक्ट है, पर आप इंटेलिजेंट बहुत हो, है ना? आपको बुक रीडिंग का बहुत शौक होगा या फिर मल्टीटास्किंग करने का बहुत रहता होगा, ये भी कर लूँ, ये भी कर लूँ, ये भी कर लूँ, है ना? तो आपको सबसे पहले तो मतलब आपके चार्ट में क्या योग बनता है, jack of all and master of none. तो सबसे पहले तो आपको ये चीज़ अवॉइड करनी है, है ना? एक चीज़ पे पहले फोकस करो कि आपका फोकस बहुत जल्दी हटेगा और फ्रेंड सर्कल में बहुत ज़्यादा ऑक्यूपाइड रहते हो, ये नेम दिखाता है। तो फ्रेंड सर्कल की वजह से वैसे तो आपको गेन्स भी रहेंगे, लेकिन आपका फोकस जो है वो फ्रेंड सर्कल की वजह से हटेगा। तो थोड़ा सा आप उसके ऊपर वर्क करो और डेफिनेटली नेम आपका बैलेंस होना बहुत ज़रूरी है। ऑल्दो एक अच्छी साउंड से आपका नेम स्टार्ट होता है, बट ग्रेडिंग नेम की थोड़ी सी डिस्टर्ब है। तो आपके लिए एक remedy भी मैं दे देती हूँ। आप क्या किया करो, ट्यूसडे को आपने मूंग दाल सोक कर देनी है किसी भी मिट्टी के बर्तन में, वेडनेसडे आप उसको बर्ड्स को खिला दो, ठीक है? और एक पिरामिड ग्रीन एवेंचुराइन वेयर करो, not a normal one, pyramid.
तो यहाँ पे मेरा एक क्वेश्चन निकल के आ रहा है। अ, अभी ट्रेंड में चल रहा है हार्दिक पांड्या। हर लोग क्रिटिसाइज कर रहे हैं हार्दिक पांड्या को, क्योंकि जब से वो मुंबई का कप्तान बना है मुंबई हार रही है, और रोहित शर्मा के अगेंस्ट जो भी जाता है वो गिर जाता है, मेरे को ऐसा लगता है। पहले विराट कोहली में भी हमने देखा, जैसे ही रोहित शर्मा वर्सेस विराट कोहली हुआ, विराट कोहली का उस टाइम फॉर्म नहीं था, बहुत क्रिटिसाइज किया गया। अब सिमिलरली मैं हार्दिक पांड्या के साथ भी ट्रेंड देख रहा हूँ, तो इसके अराउंड बताओ।
हार्दिक पांड्या की डेट ऑफ बर्थ 11 अक्टूबर 1993 निकल के आती है। अब आपने देखा होगा हार्दिक पांड्या को जर्सी नंबर 33 पहनते हैं, कहीं पे भी उनकी डेट ऑफ बर्थ में सिक्स नहीं है। क्यों वेयर करते हैं वो? उनका ज़ोडिएक साइन सिक्स है। तो ये एक हिडन नंबर प्रेजेंट होता है हमारी डेट ऑफ बर्थ में, जिसका हमको सपोर्ट लेना चाहिए अगर हमारा प्रोफेशन ग्रो अप नहीं कर रहा, बिजनेस ग्रो नहीं कर रहा तो। लेकिन हार्दिक पांड्या जिस एज में बने हैं, यानी कि उनका थर्टीएथ ईयर चल रहा है and is ruled by number six indirectly, तो यहाँ पर हार्दिक पांड्या का जो ग्रोथ हुआ है, ये जो मतलब जैसे अभी मैं आपसे बात कर रही थी कि आपकी रनिंग एज का भी बहुत इफेक्ट होता है, तो ये ग्रोथ उनको इसी वजह से मिला है। पर थर्टी फर्स्ट ईयर आते ही उनका कुछ ना कुछ इम्बैलेंस होता हुआ मुझे दिखता है, यानी कि अक्टूबर से उनका थोड़ा सा टाइम पीरियड टफ हो जाएगा, ऐसा उनकी रनिंग एज बताती है।
तो अभी के टाइम पे तरक्की तो मिल रही है।
बिल्कुल, तरक्की इसलिए मिली है, रनिंग एज जेल कर रही है। तो थर्टी फर्स्ट ईयर आते ही वहाँ पर, क्योंकि बेसिक नंबर टू है, कहीं से भी सपोर्ट नहीं मिलेगा उस थर्टी वन को, तो वहाँ पर अक्टूबर के बाद से थोड़ी सी उनकी आ, कुछ ना कुछ इश्यूज आ जाए उनकी जो इसे पोस्ट उनको मिली है उस पर या कुछ भी let's keeping my fingers crossed मैं चाहती नहीं हूँ ऐसा हो हार्दिक के साथ लेकिन ऐसा कुछ होता हुआ दिखेगा।
और रोहित शर्मा का क्या सीन है? जो टकराएगा मिट्टी में मिल जाएगा, ऐसा क्यों है?
रोहित शर्मा का तो मैं आपको बताऊं कि थर्टी बॉर्न है वो, है ना। तो अगर हम जुपिटर प्लैनेट की बात करें तो जो थर्टी नंबर है जुपिटर प्लैनेट का वो सबसे पावरफुल है। इसका रीज़न क्या है, जब भी ज़ीरो लगता है किसी भी नंबर के साथ वो उस प्लैनेट की फ्रिक्वेंसी को बहुत ज़्यादा बढ़ा देता है। अब थ्री नंबर किसका है, ग्रोथ और एक्सपेंशन का। तो रोहित शर्मा के तो वैसे भी अगर कोई कुछ उनके लिए नेगेटिव करेगा, क्योंकि उनके पास गुरु का नंबर है, वो सबके साथ वाइज है, वो नहीं गलत करते किसी का, लेकिन जो उनके साथ गलत करेगा वो उसके ऊपर बैकफायर करेगा खुद ही। और अगर हम बात करें तो ही ही उनका ज़ोडिएक साइन एरीज आता है। आप देखोगे कि उन्होंने हिडन फॉर्म में कैसे पावर ली हुई है Numerology की। फोर्टी फाइव जर्सी नंबर है उनका, तो यहाँ पर भी ज़ोडिएक साइन से कनेक्ट हुई हुई है जर्सी नंबर। तो जब हम हिडन फॉर्म में चीज़ें क्रिएट करते हैं ना, जैसे मैंने आपको बताया कि ये डायरेक्ट नहीं है इनडायरेक्ट है, हिडन फॉर्म में जब हम चीज़ें क्रिएट करते हैं उसका अलग ही रिजल्ट मिलता है। तो रोहित शर्मा तो और ग्रो करने वाले हैं। अब रोहित शर्मा का अगर आप नेम भी देखो तो रोहित शर्मा का नेम रोहित नो डाउट 19 पे आता है, बहुत ही अच्छी साउंड्स है, आर ओ की साउंड से नेम स्टार्ट हो रहा है, जो रोरिंग सक्सेस देता है आर ओ। एक मैं आपको इसके बाद अपनी कंपनी का भी बताऊंगी जो मैंने नेम चेंज किया था। Rohit Sharma is coming on 35 का एट, जिसको बहुत अच्छा नहीं माना गया, लेकिन फिर भी रोहित शर्मा को इतना सक्सेस क्यों? क्योंकि अगर आप रोहित शर्मा की पूरी डेट ऑफ बर्थ को प्लस करो तो उनका भाग्यांक पाँच है, और अभी अभी मैंने आपको बताया था कि पाँच और आठ फैमिली है। तो यहाँ पर नेम तो बहुत अच्छे से वर्क करता ही है, मतलब आपको सक्सेस देता ही देता है।
एक क्लाइंट की बात कर रहे थे, वो भी बता दो।
तो जैसे एक शॉप का नाम था द लॉयल बेकरी, उन्होंने नेम रखा था शॉप का। अब लॉयल बेकरी एक अच्छे कंपाउंड पे आता है। अब जैसे बेकरी की शॉप होती है तो हम उसको शुक्र प्लैनेट से रिप्रेजेंट करते हैं, बिकॉज शुक्र जो है ये जैसे मैदा, बेकरी में ज़्यादातर मैदा यूज़ होता है, तो शुक्र जो है ये इस प्लान रूल करते हैं, ठीक है, इस चीज़ को। तो ऑल दो बहुत ही अच्छे कंपाउंड पे आ रहा था, पर जैसे मैंने आपको बताया था कि द बिगनिंग में हम किसी भी कंपनी के आगे लगवा नहीं सकते अगर आप बिगिन कर रहे हो इस कंपटीशन के ज़माने में। और लॉयल की अगर मैं बात करूँ तो एलो की sound which again simplifies low, low की वाइब्रेशन देता है, है ना। तो वहाँ पे लॉयल की जगह रॉयल बेकरी करवाया। और बिजनेस मैं ये नहीं कहूँगी चेंज करते ही बहुत अच्छा हो गया, पर थोड़े ही टाइम में बेटर हो गया। तो ये साउंड्स का बहुत इफेक्ट होता है नेम में, साउंड थ्योरी बहुत अच्छे से वर्क करती है।
तो सबसे पहले थैंक यू, बहुत मज़ा आया, बहुत कुछ आपने सिखाया, और मैं ज़्यादा लेट नहीं करना चाहूँगा आपको क्योंकि पहले ही टाइम लेट हो गया है।
बट लास्ट एक कोई मंत्र कुछ बताना चाहो जो लोग navratri में फॉलो कर सके।
बिल्कुल, navratri पे मंत्र साधना बहुत ही ऑस्पिशियस मानी गई है और जैसे कि आपको पता होगा 108 it is a very auspicious number. हमारे 108 देवी देवताओं के नेम होते हैं, आप किसी भी देवी देवता को देख लो 108 नाम होते हैं, 108 की माला होती है, 108 जप करने पे हमारी विश फुलफिलमेंट होती है। तो 108 देवी के नाम मैं अभी बोल देती हूँ, वो अगर जो भी लोग नहीं चैंट कर पाएंगे आप सिर्फ इसको सुन लीजिए, सुनने मात्र से ही आपको ब्लेसिंग मिल जाएगी। तो यहाँ पर मैं हमारी ऑडियंस के लिए बता देती हूँ वो कौन से 108 नाम है। तो सती, साध्वी, भवप्रीता, भवानी, भवमोचनी, आर्या, दुर्गा, जया, आद्या, त्रिनेत्रा, शूलधारिणी, पिनाकधारिणी, चित्रा, चंद्रघंटा, महातपा, मनः, बुद्धि, अहंकारा, चित्रूपा, चिता, चिति, सर्वंतमयी, सत्ता, सत्यानंद स्वरूपिणी, अंता, भावना, भावनी, अभव्या, भव्या, स्कंदमाता, अमेय विक्रमा, क्रूरा, सुंदरी, सुरसुंदरी, प्रौढ़ा, अप्रौढ़ा, वृद्धमाता, बलप्रदा, महेंद्र, महेश्वरी, ब्रह्मावादिनी। तो ये नाम अगर आप माता रानी के चैंट कर लेते हो या सिर्फ इनको सुन भी लेते हो, सुन मात्र लेने से भी आपको प्रॉस्पेरिटी मिलेगी। और साथ में आप नवारण मंत्र का जाप करिए, ओम ऐम रीम क्लीम चामुंडाय विच्चे, इस मंत्र का अगर आप जाप करते हो और यंत्र जो मैंने आपको बताया है उसको आप साथ में बना लेते हो, इसके ऊपर आपको डेली जौ की आहुति देनी है।
दोबारा मतलब?
तो 108 बार अगर आप इस मंत्र का रोज़ जाप कर लेते हो, और ये आपको रात को सोने से पहले करना है क्योंकि ये navratri है, नौ रातें हैं, ये सोने के लिए नहीं बनी। तो इन नौ रातों में आपने अगर इस मंत्र का 108 बार जाप कर लिया और 108 नाम चैंट कर लिए माँ दुर्गा के, तो आपको लाइफ में किसी भी तरह की, देखिए navratri क्यों आते हैं, navratri का क्या मतलब है हमारी लाइफ में, जब जैसे माँ ने महिषासुर का वध किया था तो हमारी लाइफ में महिषासुर कौन है? हमारी काम, हमारा क्रोध, हमारी जेलसी, वासना, ये सब महिषासुर है हमारी ज़िंदगी के। तो इन महिषासुर का अंत हम करते हैं इन नौ दिनों में। हम कितने पवित्र हो जाते हैं, हम सात्विक हो जाते हैं, हमें किसी का कुछ कहा हुआ बुरा नहीं लगता क्योंकि समय नहीं है, हम पूजा पाठ में अपने आप को ज़्यादा टाइम डेडिकेट करते हैं, है ना। तो इसीलिए अपनी लाइफ के जितने भी महिषासुर हैं, साल में ऐसे दो इवेंट्स आते हैं जब आप उनका वध कर सकते हैं, बाकी पूरा साल तो हम वैसे भी वापस वैसे ही हो जाते हैं जैसे हम हैं। तो इस Navratri I hope everybody gets benefit और आपकी सभी मनोकामनाएं पूर्ण हो। और आज मैं इस आ, माध्यम से, आपके साहिल जी के प्लेटफॉर्म के माध्यम से आज उन सब फीमेल्स को ये बोलना चाहूँगी कि अगर लाइफ में आपको कोई भी समस्या है तो हमारे कोर्सेज भी कराए जाते हैं, शायद आपको मैंने पहले भी बात बताई थी, तो हमारे कोर्सेज कराए जाते हैं। तो अगर आपको लाइफ में कोई भी समस्या, आप भी चाहते हो, आप कुछ बनना चाहते हो, तो मैं साहिल जी से रिक्वेस्ट करूंगी आप लिंक डाल देना हमारी कम्युनिटी का। डेली साढ़े पाँच बजे हमारा फ्री वेबिनार होता है जहाँ पर हम फ्री में हेल्प करते हैं, लोगों की समस्याओं का समाधान निकालते हैं। साईराम क्रिएशंस हमारे प्लेटफॉर्म का नाम है, तो वहाँ पर हम फ्री में हेल्प करते हैं कि आप हमारी कम्युनिटी ज्वाइन करिए और वहाँ पर आप अपनी प्रॉब्लम्स हमसे पूछ सकते हैं और हम आपको समाधान देते हैं Numerology, Astrology, pendulum dowsing, Vastu के थ्रू।
तो इसी के साथ में आज की वीडियो खत्म होती है। उम्मीद करता हूँ आपको मजा आया होगा। लाइक कर देना, शेयर कर देना, कमेंट बताना वीडियो कैसी लगी। बाय, गुड नाइट, शबा खैर, खुदा हाफिज, गुड मॉर्निंग, आफ्टरनून, जब भी आप वीडियो को देख रहे हैं। जय हिंद, वंदे मातरम।